हाँ जी भाई, so very beautiful afternoon and जय हिंद एवरीबॉडी। आई होप सभी लोग एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आप सभी लोगों का स्वागत है आपके चैनल MD Classes में और बात करेंगे आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक की। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो क्या होने वाला है, किस टॉपिक की हम बात करने वाले हैं, सारी चीजें डिस्कस करेंगे ए टू जेड इस टॉपिक से रिलेटेड जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। एक बार सेशन को शेयर जरूर कर देंगे और साथ साथ सभी लोग जुड़ते जुड़ते जाएँगे फटाफट से, ठीक है भाई। हाँ जी, चलिए सभी लोगों का स्वागत है एंड जय Shri Ram from my side and let's get into our class. आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है भाई क्या होने वाला है, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि टॉपिक जो हम पढ़ने वाले हैं वो किसकी हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले समझेंगे वो। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सामने दिख रहा है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो भी एग्जाम आपका है, जैसे कि ऑब्वियस सी बात है कंप्यूटर हमको बेहतरीन तरीके से करना है, 20 क्वेश्चन आने हैं और 20, 20 के 20 हमारे ही होने चाहिए, कहने का मतलब 20 के 20 क्वेश्चन हमको करने हैं, है ना, इस बात का ध्यान देंगे। अच्छा चलिए एक चीज समझ लीजिएगा, जब हम कंप्यूटर की बात कर ही रहे हैं, है ना, एक इंपॉर्टेंट बात को दिमाग में रखिएगा, सवाल आने वाले हैं 20, ठीक है, प्रश्न होने वाले हैं 20, माने 20 क्वेश्चंस होंगे, ईच ऑफ 1 मार्क, मतलब आपके जो मार्क्स होंगे वो भी कितने हो जाएँगे फिर 20, ठीक है, और 1 बाई थर्ड की क्या है नेगेटिव मार्किंग, इतना दिमाग में रखिएगा, ठीक है। और उनमें से एक ऐसा टॉपिक मैं आज के आपके लिए लाई हूँ जिसमें से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जो कि क्या है ओएस। ओएस माने ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए, जब हम कंप्यूटर की मेन बात करेंगे, है ना, बिल्कुल बिल्कुल परेशान ना होइए, आराम से करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। हाँ जी चलिए आ जाएँगे जरा। तो हम जब किसकी बात करेंगे, ओएस की बात करेंगे, तो ओएस की बात करने से पहले हमको कंप्यूटर पता होना चाहिए, है ना, कंप्यूटर के बारे में सारी क्या होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए, यानी नॉलेज होनी चाहिए। इज दैट क्लियर? बिल्कुल है यहाँ तक। अब एक एक करके समझेंगे, क्या समझना है। समझना ये है कि जब भी एक बेसिक स्ट्रक्चर लेते हुए चलेंगे, है ना, थोड़ा सा एक कॉपरेट करके चलिएगा, एक बेसिक स्ट्रक्चर लेते हुए चलेंगे। चलिए कंप्यूटर की अगर हम बात करें, है ना, किसकी बात करें, अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो कौन सी चीजें आती हैं सबसे पहली, जैसे कि मैंने कंप्यूटर कहा, है ना, कंप्यूटर कहा तो आपके दिमाग में क्या आया, आपके दिमाग में ऐसा डब्बा आया होगा, है ना, शायद हो सकता है साइड में सीपीयू आया होगा, साइड ये भी हो सकता है कि यहाँ साथ में आपके माउस और कीबोर्ड भी दिमाग में आया हो। कंप्यूटर कहने पे यही दिमाग में आता है, लेकिन अगर हम पूरे शब्द को इसको समझें तो इस कंप्यूटर में क्या-क्या आता है उसको डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहली बात, ये दो मुख्य रूप से विभाजित है। कैसे? एक होता है हार्डवेयर, एक होता है सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर को हिंदी में भी हार्डवेयर ही कहेंगे, सॉफ्टवेयर को हिंदी में भी सॉफ्टवेयर ही कहेंगे, ठीक है। तो एक हो गया अपने पास हार्डवेयर, ठीक है, और एक हो गया अपने पास सॉफ्टवेयर, ठीक है। मैं पांच मिनट लूँगी केवल ये समझाने के लिए कि आपके एग्जाम पोर्शन में कहां से आ रहा है और बेसिक्स कहां से शुरू हो रहे हैं, क्योंकि अगर मैं सीधे दसवीं सीढ़ी पर पैर रखूँगी तो मैं भी गिरूँगी और साथ में आप लोगों को भी लेते जाऊँगी, तो मैं वो नहीं चाहती हूँ। थोड़ा सा धैर्य बना के रखिएगा, पांच मिनट दीजिए, बढ़िया तरीके से करेंगे, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है, ठीक है।
हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की अगर मैं बात करूं, कोई भी ऐसी चीज जिसे मैं क्या कर सकती हूँ, टच कर सकती हूँ, मतलब जिसे मैं छू सकती हूँ और मैं उसे महसूस कर सकती हूँ। क्या कर सकती हूँ, मैं उसे महसूस कर सकती हूँ, ठीक है। अच्छा, जैसे कि मैंने मॉनिटर को छुआ, मैं मॉनिटर छू सकती हूँ, मैंने माउस को छुआ, माउस भी छू सकती हूँ, कीबोर्ड भी छू सकती हूँ, सीपीयू भी, है ना। अगर मैं कहूँ मदरबोर्ड छू सकती हूँ, हाँ या ना बताइए फटाफट से, क्या मैं मदरबोर्ड को टच कर सकती हूँ, हाँ या ना? या तो इसका आंसर हाँ होगा या तो फिर ना। बताइए जरा, क्या मैं इसे टच कर सकती हूँ, यस और नो? दूसरी चीज, क्या मैं विंडो, है ना, क्या मैं विंडो एन टी को टच कर सकती हूँ, हाँ या ना? अभी आपको क्लियर होगा कि मैं ये क्यों समझा रही हूँ, है ना। बिल्कुल, मतलब कि अगर मैं मदरबोर्ड की बात करूं, so I can touch motherboard, मतलब मैं मदरबोर्ड को छू सकती हूँ। इससे मुझे ये समझ में आया कि मदरबोर्ड क्या हो जाएगा, मदरबोर्ड मेरा हो जाएगा हार्डवेयर। कोई भी चीज जिसे मैं छू सकती हूँ वो हो जाएगा हार्डवेयर। उसी का उल्टा, जिसे मैं नहीं छू सकती, केवल उस पर काम कर सकते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर। अगर मैं विंडो एनटी की बात करूं तो ये मेरा क्या है, सॉफ्टवेयर, ठीक है। अच्छा, बिना सॉफ्टवेयर के, बिना सॉफ्टवेयर के क्या ये मेरा हार्डवेयर चल सकता है? नहीं। वो वाली बात हो जाएगी, डब्बा है डब्बा, अंकल का टीवी डब्बा। वाई the case is कि जब भी अपने पास हार्डवेयर है उसको चलाने के लिए सॉफ्टवेयर चाहिए, बिना सॉफ्टवेयर के हार्डवेयर किसी काम का नहीं है, ठीक है, ऑफ नो यूज, इस तरह से याद रखिएगा। अब जब ये सॉफ्टवेयर पढ़ते हैं ना, है ना, अब क्या पढ़ते हैं, जब ये सॉफ्टवेयर पढ़ते हैं तो जब सॉफ्टवेयर हम पढ़ते हैं तो सॉफ्टवेयर में क्या क्या आता है, ठीक है। अगर सेशन अच्छा लग रहा होगा अपना स्नेह प्रेम बनाए रखिएगा, ठीक है। लाइक वाले बटन को अपने साथ साथ रखिएगा, इस बात का ध्यान दीजिए। क्लास में कमेंट सेक्शन में आप जरूर रहेंगे ताकि मुझे नाम दिखते रहे और मुझे लगे कि हाँ सभी लोग जगे हुए हैं, कोई सोया तो नहीं, ठीक है। चलिए, सॉफ्टवेयर की अगर मैं बात करूं तो मैंने कहा हार्डवेयर होता है एक सॉफ्टवेयर, है ना। क्या बोला, एक होता है हार्डवेयर एक सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर की आज हम बात नहीं करने वाले, आज हम बात करने वाले हैं मुख्य रूप से उस व्यक्ति की, उस चीज की, हाँ व्यक्ति ही कह लो एक तरीके से, कि हाँ यही है जो इसको चला रहा है, तो मेन तो यही है कहीं ना कहीं, तो इसी की आज हम बात करेंगे, ठीक है। सॉफ्टवेयर की अगर बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर में क्या आता है। जब हम सॉफ्टवेयर की बात करें, किसकी बात करें, जब हम सॉफ्टवेयर की बात करें तो सॉफ्टवेयर की कंडीशन में हमको ये पता होना चाहिए कि हम स्पेसिफिकली कहाँ जा रहे हैं, किस पोर्शन पे जा रहे हैं। सॉफ्टवेयर की जब हम बात करते हैं, कोई भी ऐसा एक प्रोग्राम जो हमारे पूरे हार्डवेयर को, सारे हार्डवेयर को चलाने का मुख्य रूप से काम करे, उसे कह देते हैं सॉफ्टवेयर। क्या कह देते हैं, सॉफ्टवेयर कह देते हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे देखेंगे जरा, जब हम इसकी बात करें, जब हम इसकी बात करें सॉफ्टवेयर के, अब यहाँ पे भाग भी होते हैं, ठीक है। कितने भाग होते हैं कहा, तो तीन होते हैं, है ना। अब तीन कौन कौन से होते हैं बताइए भाई, अंकित जी बताएंगे फटाफट से, कितने भाग होते हैं भैया, है ना। हाँ, रेलवे के सिलेबस में आपकी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आने वाली हैं, जैसे कि अगर हम इनपुट डिवाइस कहें, आउटपुट डिवाइस कहें, इंटरनेट कहें, नेटवर्क कहें, ईमेल कहें, है ना, ये सब आपका उसी का पार्ट है। इनपुट आउटपुट डिवाइसेस तो ऑब्वियस सी बात है मेजर पोर्शन में है, ऑपरेटिंग सिस्टम मेजर पोर्शन पे है, उसी चीज को लेकर के आज हम आए हैं, ठीक है। हाँ चलिए यहाँ देखेंगे जरा आंसर क्या होना चाहिए। सॉफ्टवेयर मेरे तीन भागों में विभाजित है। सबसे पहले मैं हेडिंग बना लूंगी, सॉफ्टवेयर है क्या, है ना, सॉफ्टवेयर क्या है, है ना, तो हमको दिमाग में रखना है कि ये है क्या, साथ साथ इसका क्या, इसका कार्य क्या है। देखिएगा जरा, जब हम सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं, हम किसकी बात कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ लिखिएगा, है ना, यह है, यह है हार्डवेयर को चलाने वाला, है ना, क्या यह है हार्डवेयर, हार्डवेयर को चलाने वाला, है ना, चलाने वाला, चलाने वाला एक प्रोग्राम है, चलाने वाला एक, एक प्रोग्राम है, ठीक है, क्या है, एक प्रोग्राम है, ठीक है। कहीं समझने में कोई दिक्कत परेशानी लगती है तो बताइएगा, ठीक। दूसरी चीज कि इसका कार्य क्या है, इसका कार्य क्या है, अगर मैं इसके कार्य को पूछूं तो ये मेरे सारे के सारे जितने भी मेरे हार्डवेयर हैं, है ना, जितने भी मेरे हार्डवेयर हैं उसको एक पैटर्नाइज तरीके से, क्या, एक पैटर्नाइज तरीके से काम में लाता है, मतलब कि एक पैटर्न के हिसाब से। सबसे पहला एक चीज होती है इसमें जो आती है उसको हम कहते हैं बूटिंग। क्या कहते हैं, बूटिंग कहते हैं, ठीक है। अब बूटिंग क्या होती है, बूटिंग से क्या होता है, जब भी कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर काम करना शुरू करता है, प्रोग्राम काम करना शुरू करता है। उस कंडीशन में होता है बूट। क्या होता है, बूट होता है। और जब भी हम बूटिंग की बात करते हैं, ठीक है, जब भी हम बूटिंग की बात करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, देखिए कितने लोगों को पी ओ एस टी का फुल फॉर्म पता है, कितने लोगों को बी आई ओ एस का फुल फॉर्म पता है, ये सवाल आ सकता है, इसीलिए पूछ रही हूं, बताइएगा जरा, देखते हैं, है ना, कितने लोग क्लास में हैं जिन्हें लगता है कि हाँ हमें पोस्ट और बायोस दोनों का फुल फॉर्म पता है। मैं आपको बताती हूँ, जब हम बायोस की बात करते हैं तो ये हो जाती है आपकी बेसिक इनपुट आउटपुट डिवाइस। क्या हो जाती है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है, मतलब एक पूरा ऐसा सिस्टम जिसमें कि आपका इनपुट और आउटपुट दोनों काम कर रहे होंगे। उसके बाद आता है पोस्ट, क्या हो जाता है, ये हो जाता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ठीक है, ये क्या हो जाता है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ठीक है, ये दो बातें दिमाग में रखेंगे। अब जब प्रोग्राम की बात करें, स्पेसिफिक किसी प्रोग्राम की बात करें, जैसे सॉफ्टवेयर बोला, प्रोग्राम कहां से आया, है ना, प्रोग्राम क्या है, प्रोग्राम क्या है दिमाग में आना चाहिए। अगर आ गया आंसर आ गया दिमाग में, बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो मैं बताती हूँ, ठीक है, हाँ जी, है ना। चलिए यहाँ देखिएगा जरा, जब मैं प्रोग्राम की बात करूं तो मेरा हो जाता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। प्रोग्राम का मतलब होता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। कहीं पर आपसे सवाल पूछ ले अगर, set of instruction is called dash, set of instructions को हम क्या कहते हैं, है ना। चलिए हाँ जी, आंसर करेंगे फटाफट से। सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को हम क्या कहते हैं, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को हम क्या कहते हैं भैया, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को हम क्या देते हैं, प्रोग्राम, ठीक है। अब यही जो प्रोग्राम है ये मिलकर के मेरे सॉफ्टवेयर को बनाने का काम करेंगे, ठीक है, इतना समझ में आ गया।
अच्छा, जब हम सॉफ्टवेयर की बात कर ही रहे हैं, अब इसके एक, एक चीज और समझ के रखिएगा कि जब हम सॉफ्टवेयर की बात करें, है ना, जब हम किसकी बात करें, जब हम सॉफ्टवेयर की बात करें तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब भी सॉफ्टवेयर के टाइप्स पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं कि कितने भागों में इसे विभाजित किया गया है, इसके भाग कितने हैं, ठीक है, ये कितने भागों में क्या है, विभाजित है, डिवाइडेड है। So it is majorly divided into three parts, है ना, it is majorly divided into three parts. अब ये थ्री पार्ट्स कौन से हैं, समझने वाली बात ये है। तो थ्री पार्ट्स में कौन कौन से आएँगे? जब भी मैं सॉफ्टवेयर को डिवाइड करूँगी तो मैं तीन प्रकार से उसको डिवाइड कर सकती हूँ, एक तरीके से विभाजित कर सकती हूँ। सबसे पहला जो आ रहा होगा, है ना, हाँ ठीक है, सबसे पहला, चलिए सबसे पहला देखेंगे जरा, ठीक है भाई, अजीत जी, मुकेश जी, शनि जी, है ना, चलिए फटाफट से आ जाएँगे। यहाँ देखिएगा जरा, अगर मैं सबसे पहले की बात करूँ, अगर आपको पता है तो आप बता भी सकते हैं कमेंट सेक्शन में, अच्छा लगेगा मुझे भी जान के। चलिए तो सबसे पहले की बात कर लेते हैं। सबसे पहला आता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। क्या आता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। दूसरा क्या आता है? दूसरा आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बाद क्या आता है ये आप मुझे बताएँगे। दो मैंने आपको बता दिए, एक आप मुझे बताएँगे। जब भी हम डिवाइड करते हैं सॉफ्टवेयर को, है ना, तो डिवाइड जब वो होता है तो वो सबसे पहले सिस्टम सॉफ्टवेयर में डिवाइड होता है, दूसरा वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में डिवाइड होता है, और तीसरा वो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में डिवाइड होता है। ठीक है, ठीक है भाई सनी जी इधर आ जाए, किसमें डिवाइड होता है? यूटिलिटी, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में। किसमें डिवाइड होता है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में। तो हमको एक चीज तो दिमाग में रखनी है कि मेरे सॉफ्टवेयर के तीन अलग-अलग मुख्य रूप से भाग हैं। मुख्य, ये कोई ऐसे वैसे भाग नहीं जिसको आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा, ये पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर के तीन भाग होते हैं। हमने कहा कि सिस्टम सॉफ्टवेयर तो चलो हमने सुना होगा, आप लोगों ने सुना होगा, कितने लोगों ने इनमें से कोई एक भी नाम सुना है? एक बार कमेंट सेक्शन में ऐसे हाथ उठा देंगे जल्दी से। कितने लोगों ने सुना है भैया, है ना, एक बार फटाफट से ऐसे हाथ उठा देंगे। कितने लोगों ने सुना है इन तीनों में से किसी एक के बारे में भी? अब जब हम इसको डिवाइड कर रहे होते हैं तो ये एक तरीके से इसकी क्या है, क्लासिफिकेशन है, इसको क्लासिफाई किया गया है तीन अलग-अलग कैरेक्टर्स पर। अब वो समझेंगे कैसे, है ना, वो समझेंगे थोड़ा सा कैसे। अब आगे चलेंगे, पहले इसी, इसी पोर्शन को आगे कवर करते हुए चलेंगे। सबसे पहला, सबसे पहला आ जाता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सबसे पहला क्या आ जाता है? सिस्टम, सिस्टम सॉफ्टवेयर। जब मैं सिस्टम सॉफ्टवेयर बोलूं तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? आपके हिसाब से एक सिस्टम, एक स्पेसिफिक ऐसा सिस्टम शब्द आना चाहिए, और तो कुछ नहीं ना, इतना ही तो आएगा सिस्टम। चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे लोगों ने सुना है भाई, बहुत अच्छा लगा ये जान के, है ना। चलिए मजा आने वाला है, मतलब क्लास में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए देखिएगा सॉफ्टवेयर, अगर मैं सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात कर रही हूं तो सिस्टम सॉफ्टवेयर अपने आप तीन मुख्य भागों में विभाजित है। लेकिन उसके पहले ये समझना जरूरी है कि यही एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो मेरे पूरे हार्डवेयर को मुख्य रूप से चलाने का कार्य करता है, क्योंकि बाकी के दो भी हैं, मतलब तीन है टोटल, तो दो भी तो कुछ काम कर रहे होंगे, लेकिन ये है ना, ये, ये एकदम मतलब कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले में है, ठीक है, तो इसको वेरी इंपॉर्टेंट में रखिएगा, ठीक है। कौन सा? सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब इसी से ही आपके सिलेबस में पूरा जो सिलेबस लिखा हुआ है उसमें एक लिखा हुआ है टॉपिक ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम, और उसके आगे लिख रखा है उन्होंने लाइनक्स, यूनिक्स, है ना, एटसेट्रा, ऐसा ही लिखा हुआ है आपके सिलेबस में, ठीक है। अब वो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कहाँ से आ रहा है समझना हमें वो था। सिस्टम सॉफ्टवेयर तीन भागों में विभाजित हो गया, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहला जो सिस्टम सॉफ्टवेयर मेरा आना चाहिए वो कौन सा है? वो है मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम, है ना। क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम? एक ऐसा सिस्टम जिसकी सहायता से मेरा कंप्यूटर कार्य करे, जिसकी सहायता से मेरा कंप्यूटर ऑपरेट कर पाए, या फिर मेरा एक यूजर हमारे हार्डवेयर को आसानी से इस्तेमाल कर पाए, तो उस कंडीशन में ये, ठीक है, इसका इस्तेमाल होगा। दूसरा आता है लैंग्वेज ट्रांसलेटर। क्या आता है? लैंग्वेज, लैंग्वेज ट्रांसलेटर। क्या आता है? Language translator. अब अगर आपने लैंग्वेज ट्रांसलेटर के बारे में सुना है तो, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सुना तो मैं सुना देती हूँ। लैंग्वेज ट्रांसलेटर में आपने कुछ ऐसे शब्द सुने होंगे जिसको हम कह देते हैं कंपाइलर, है ना, हम कह देते हैं असेंबलर, क्या कह देते हैं? असेंबलर, ठीक है। हम कह देते हैं इंटरप्रेटर, क्या कह देते हैं? इंटर, इंटरप्रेटर। ये कहीं ना कहीं क्या करने का काम करते हैं, ये कहीं ना कहीं जो हमारी मशीन लैंग्वेज है, है ना, क्या है, जो हमारी मशीन लैंग्वेज है वो हम तक पहुँचाने का कार्य करेगा हमारी भाषा में, मतलब जो हमें समझ में आए। और दूसरा जो यूजर, मतलब हम, हम जो भी लिख रहे हैं वो कंप्यूटर के हिसाब से, जैसे एक बीच में ट्रांसलेटर होता है, जैसे मान लीजिए मुझे आती है जापानीज, ठीक है, आपको आती है हिंदी, अब मैं चाहती हूँ मैं आपसे बात करूँ लेकिन मैं नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि आपको जो आता है वो मुझे नहीं आता, जो मुझे आता है वो आपको नहीं आता। अब बीच में हम एक व्यक्ति लाएँगे जो क्या करेगा, जिससे दोनों आती हो, जापानीज और हिंदी। अब वो क्या करेगा, मेरी बात को ट्रांसलेट करके आप तक पहुंचाएगा, आपकी बात को ट्रांसलेट करके मुझ तक पहुंचाएगा। वो जो बीच का व्यक्ति है वही होता है लैंग्वेज ट्रांसलेटर। बोलिए समझ में आया हाँ कि ना? एक बार जल्दी से फटाफट से। मशीन लैंग्वेज एक तरीके से ऐसी भाषा है जिस जो हम कह सकते हैं कंप्यूटर समझता है, ठीक है, हम नहीं कंप्यूटर समझता है क्योंकि वो मशीन की ही भाषा है। तीसरी चीज कौन सी आती है इस लिस्ट में? तीसरी चीज इस लिस्ट में एक ऐसी चीज है जिसको हम कहते हैं डिवाइस ड्राइवर। क्या कहते हैं? Device driver. आप सब, मेरे को लगता है जितने भी क्लास में है सबने सुना होगा, जब कभी कोई कार को ड्राइव कर रहा है तो वो कार ड्राइवर हो गया, एक तरीके से याद करने के लिए कि कार को ड्राइव करने वाला कार ड्राइवर। डिवाइस को ड्राइव करने वाला क्या हो जाएगा? डिवाइस को ड्राइव करने वाला क्या हो जाएगा बताइए, आंसर लिखिए, बताइए क्या हो जाएगा? बिल्कुल एग्जैक्टली क्या होना चाहिए। एक बात अगर हम समझते हैं कि अगर मेरे डिवाइस को चला रहा है, ड्राइव करने का काम कर रहा है, तो डिवाइस ड्राइवर हो जाएगा, है ना। हाँ ठीक है, अभी पहले कोड ये वाला कर लीजिए, कोर्स वोर्स की बातें करेंगे बाद में, पहले इस क्लास को बेहतरीन तरीके से करिए। आपका उद्देश्य ये होना चाहिए अगर आप क्लास में आ गए हैं तो बढ़िया से हम पढ़ेंगे पहले, ठीक है, वो सब बातें बाद में, ठीक है। हाँ चलिए, यहाँ अब ये तीन चीज समझ गए। अब जो हमने पहली पढ़ी थी, इधर आ जाओ फटाक से, नजरें इधर घुमाइए, ये पढ़ लिया, एकदम बेसिक पढ़ लिया मैंने इसका कि हमने भैया ये देख लिया कि इस बेसिक में क्या आता है, तो ये हमारा हो गया क्लियर। अब दूसरा कौन सा आया? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। हमने कहा ठीक है रुक जाओ, आ रहे हैं तुम तक भी। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किस किस को पता है क्या होता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का अर्थ क्या होता है, है ना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मेजरली कहाँ पर मैं देख सकती हूँ, है ना, ये भी पता होना चाहिए। यहाँ लिखिएगा, ठीक है, यहाँ लिख लीजिएगा, क्या लिखेंगे? सेकंड, कौन सा है सेकंड अपना? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। कौन सा है? एप्लीकेशन, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या करता है? ये एक प्रकार का ऐसा एप्लीकेशन है जो किसी भी स्पेसिफिक काम को करने का मतलब ठान के बैठा है कि हाँ मैं एक ही कार्य करूंगा, मैं एक चीज में स्पेशलाइज्ड हूं तो मैं एक ही काम करूंगा। ठीक है भाई कुलदीप जी, खुशबू जी, हाँ जी, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे जरा, इसको देखेंगे। अब यहाँ पे अगर मैं पूछूं, इसमें कोई टाइप्स नहीं आते, लेकिन हम ये कह सकते हैं एक होता है जनरल पर्पस के लिए, एक होता है स्पेसिफिक पर्पस के लिए। क्या होता है? एक होता है जनरल पर्पस, है ना, ऐसे लिखते हैं हम इसको, जनरल पर्पस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है, जनरल पर्पस एप्लीकेशन भी लिख सकते हो, more than enough to understand. दूसरा आता है स्पेसिफिक पर्पस। स्पेसिफिक पर्पस मैं समझाती हूँ कैसे, देखिएगा जरा। स्पेसिफिक पर्पस एप्लीकेशन समझिएगा। पहले तो ये मैं देखना चाहती हूँ कि कितने लोगों को क्या क्या चीजें पता है, ठीक है, तो वो थोड़ा देखते हुए चलेंगे, है ना, थोड़ा वो देखते हुए चलेंगे। जैसे कि हमने कहा, है ना, हमने कहा कि मुझे क्या चाहिए, मुझे बनाना है दस्तावेज, ठीक है, जहां जिसको हिंदी का लगे बता देना, मुझे क्या बनाना है, दस्तावेज। दस्तावेज अर्थात, दस्तावेज अर्थात मुझे बनाना है डॉक्यूमेंट। क्या बनाना है? डॉक्यूमेंट। अगर मुझे ये बनाना है, दस्तावेज बनाना है, तो मैं कौन से एप्लीकेशन का उपयोग कर रही होंगी, आप मुझे बताइए, ठीक है। अगर इसी जगह मैं दस्तावेज नहीं चाहती, मैं क्या चाहती हूँ, मैं प्रेजेंटेशन बनाऊं। क्या बनाऊं? प्रेजेंटेशन बनाऊं। प्रेजेंटेशन, जैसे आपके सामने जो अभी ओपन हो रखा है, अगर मैं स्लाइड को इस तरह दिखाऊं, है ना, इसको अगर मैं इस तरह दिखाऊं तो ये सब क्या है, ये है प्रेजेंटेशन, इसको कहते हैं प्रेजेंटेशन। क्या कहते हैं? प्रेजेंटेशन, ठीक है। चलिए यहाँ देखिएगा जरा इसमें, है ना, हमने क्या बोला, अगर मुझे प्रेजेंटेशन बनानी है तो मैं किसका इस्तेमाल कर सकती हूँ, और अगर मुझे स्प्रेडशीट बनानी है, स्प्रेडशीट कितने लोगों को पता है एक बार बताएंगे जरा, देखेंगे जरा। स्प्रेडशीट बनानी है तो मैं क्या इस्तेमाल करूंगी, देखिएगा। सबसे पहली चीज, अगर मुझे कैसे भी दस्तावेज, बहुत सुंदर बहुत सुंदर भाई, राज जी, तोमर जी, राहुल जी, कुलदीप जी, जोया जी, बहुत सुंदर भाई, बहुत सुंदर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, मतलब ज्यादातर आंसर आ गए हैं खटाखट तरीके से, बहुत सुंदर। देखिएगा दस्तावेज बनाना है तो मैं वर्ड प्रोसेसर लिखूं या एमएस वर्ड, क्या मैं एमएस वर्ड का उपयोग कर सकती हूँ? तो बिल्कुल हाँ, मैं इसी के पास जाऊंगी और कहूंगी कि हाँ भैया मेरा दस्तावेज बनना है तो भैया तुम काम करने वाले हो। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या, अगर मुझे प्रेजेंटेशन बनानी है, क्या बनानी है, एक प्रेजेंटेशन बनानी है पूरी, पावर पॉइंट का इस्तेमाल करूंगी, बिल्कुल करूंगी। तो क्या होना चाहिए, एमएस पावर पॉइंट। क्या होना चाहिए भैया, एमएस पावर पॉइंट। बोलिए समझ में आया। तीसरा, अगर मुझे पूरे कंपनी के स्टाफ का सैलरी रिकॉर्ड रखना है तो क्या मैं कुछ इस प्रकार की चीज बनाऊंगी जिसमें इस तरह से, जिसमें इस तरह से क्या होती हैं, बड़ी सारी रोज होती हैं, बड़े सारे कॉलम होते हैं, तो उसे कहते हैं हम स्प्रेडशीट। क्या कहते हैं? स्प्रेडशीट। और स्प्रेडशीट का मतलब ही होता है कि जब भी हम स्प्रेडशीट बनाने की बात करेंगे तो हम एमएस एक्सेल के पास जाएंगे। किसके पास जाएंगे? एमएस एक्सेल के पास जाएंगे। तो आंसर क्या होना चाहिए? एमएस एक्सेल। बोलिए समझ में आया?
है ना। बोलिए समझ में आया कि नहीं? फटाफट से। ये तीन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। अगर मुझे एप्लीकेशन की बात करनी है तो मेरा किसी प्रकार का दस्तावेज बनेगा तो मैं दौड़ते हुए एमएस वर्ड के पास जाऊंगी, अगर प्रेजेंटेशन बननी है तो मैं दौड़ते हुए पावर पॉइंट के पास जाऊंगी, अगर मेरी स्प्रेडशीट बननी है तो मैं दौड़ते हुए एमएस एक्सेल के पास जाऊंगी, ठीक है। इतना दिमाग में रखिएगा। इसके अलावा एक चीज और, हमने ये पढ़ लिया है ना, हमने ये भी पढ़ लिया, ठीक। उसके बाद कौन सा बच गया? बच गया यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। आप लोगों ने एप्लीकेशन के बारे में तो सबने सुना होगा, है ना, एप्लीकेशन के बारे में सबने सुना होगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में भी ऑलमोस्ट लोगों ने सुना होगा, लेकिन एक शब्द आता है जिसको हम क्या कहते हैं? Utility software. क्या कह देते हैं? Utility software. तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक्चुअल में है क्या, है ना, इधर हम लिखेंगे उसके उदाहरण, ठीक है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के हम लिख देंगे इधर उदाहरण, ठीक है, देखेंगे। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की अगर मैं बात करूं, है ना, यहाँ लिखिएगा, चलिए थर्ड में लिखिएगा क्या, यूटिलिटी, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ठीक है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। अब समझिए इस बात को, ठीक है, इस बात को समझिएगा कि जब हम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो कौन सी चीजें आती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं। फटाफट फटाफट समझते चलेंगे। हमारे कंप्यूटर को ये किसी भी तरीके के वायरस से या फिर बैकअप से, है ना, या फिर किसी भी तरीके की ऐसी प्रॉब्लम से बचाने का कार्य करता है जहां पर हमारा कंप्यूटर आके फंस जाए एक तरीके से, ठीक है। तो ये एक तरीके से हमारे कंप्यूटर में जितने भी हमारे प्रोग्राम्स हैं उन सभी प्रोग्राम्स को, है ना, प्रोग्राम्स को आसानी से एक्सेस कराता है। क्या कराता है? आसानी से, आसानी से एक्सेस कराता है, ठीक है, एक्सेस कराता है। That means if I say, if I say whenever you are using a program you need a specific utility software. कभी भी अगर हम इसकी, इसकी बात करें तो हमें इसकी जरूरत तो बहुत ज्यादा पड़ने वाली है। कैसे? आपने सुना होगा मेलिशियस प्रोग्राम्स के बारे में। किसके बारे में? मेलिशियस, मेलिशियस प्रोग्राम्स के बारे में, है ना, मेलिशियस, मेलिशियस प्रोग्राम्स के बारे में। मेलिशियस प्रोग्राम्स जैसे कि, जैसे कि मान लीजिए, जैसे कि मान लीजिए वायरस, ठीक है। अब इस वायरस को किल करना पड़ेगा तभी जो है हमारा कंप्यूटर अच्छे से चलेगा, ठीक है। अब वायरस भी बड़े तरीके के होते हैं। अच्छा, इससे भी सवाल आ रखा है, टाइप्स ऑफ वायरस, एक हेडिंग दे रखी है, एक पोर्शन दे रखा है आपका पूरा सिलेबस के अंदर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस वायरस को कट करने के लिए अब कौन आएगा, है ना, एंटीवायरस आएगा, बिल्कुल। अच्छा, कुछ एंटीवायरस के नाम अगर आप लोगों को पता है तो आप बता सकते हैं, कोई तीन नाम, ठीक है, कोई तीन नाम, देखते हैं कितने लोग जानते हैं। एंटीवायरस, फिर लिख देंगे फाइल मैनेजर, क्या लिख देंगे, फाइल मैनेजर, ठीक है। उसके बाद हम एक और लिख देंगे जो कि होता है क्या, बैकअप। क्या होता है, बैकअप होता है। अच्छा, यहां पे हमारे डिस्क क्लीनअप, डिस्क डीफ्रेगमेंटर, ठीक है, यहां लिख लीजिएगा डिस्क डीफ्रेगमेंटर, ये सब इसके उदाहरणों में आते हैं, पूछ लेता है कभी कभार, है ना, फ्रेगमेंटर, ठीक है, फ्रेग डिस्क डिफ्रेगमेंटर, ठीक है। अगर मान लीजिए पूछ लेता है, इफ इन केस पूछ ले अगर फ्रेगमेंटर, ठीक है। अब मान लीजिए पूछ लेता है व्हाट इज डिस्क डिफ्रेगमेंटर, हाँ कैस्परस्काई, एम कैफीन, बहुत सुंदर बहुत सुंदर। अच्छा दो आए, एक और बताइए, दो आ गए, यहाँ लिख लेते हैं, बहुत सुंदर, यहाँ लिख लीजिएगा। एम कैफीन बताया एक, एम कैफी बोला, उसके बाद बोला कैस्परस्काई। एक और बताइए, क्या मैं नॉर्टन लिख दूं? नॉर्टन, नॉर्टन चलेगा? हाँ अवास्ट चलेगा, चलिए ठीक है, अवास्ट लिख देते हैं, है ना, अवास्ट, ठीक। तो ये तीन हमारे क्या हो गए, ये हो गए एंटीवायरस। ऐसे एंटीवायरस होता है, ऐसे फाइल मैनेजर काम करता है, ऐसे बैकअप होता है, ऐसे डिस्क क्लीनअप होगा या फिर डिस्क डीफ्रेगमेंटर, ठीक है। ये सब इसके अंदर आ रहा होगा, किसके अंदर, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंदर। तो इसको क्या करने का कार्य करेगा ये, इसको, है ना, ये इसको क्या करने का कार्य करेगा, तो आपके दिमाग में होना चाहिए इसको क्या करने का कार्य करेगा, ये इसको, है ना, किल करने का कार्य करेगा। क्या करने का कार्य करेगा, किल करने का कार्य करेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल मतलब क्या बन सकता है और, जैसे कि मैंने कहा ये तीन है इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने कहा एक ये तीन इंपॉर्टेंट है, हमने इसको भी पढ़ लिया है ना, ये भी हमने कर लिया कवर। तो हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर समझ लिया, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर समझ लिया, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर समझ लिया। अब जो हमको करना है वो क्या है, आगे वाली चीज देख लेते हैं। ये हमने तीनों देख लिए, ठीक है, ये तीनों कंप्लीट। अब आता है मेन जो आपका आज का टॉपिक है, वो क्या था आज का टॉपिक, आज का है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। जो छोटी मोटी चीजें ऊपर बताई है उसको भी दिमाग में रखिएगा, ठीक है। चलिए आ जाते हैं किस पर, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत प्यारा सा टॉपिक है और इसके अंदर बहुत सी चीजें ऐसी आने वाली हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी होने वाली हैं। वहां से क्वेश्चन भी उठ करके खटाखट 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 पूछे जाते हैं, ठीक है। तो खटाखट रिवीजन भी होनी चाहिए और खटाखट पढ़ाई भी होनी चाहिए, इसीलिए ध्यान दीजिएगा इस टॉपिक के ऊपर। समझिएगा सबसे पहले तो ये क्या है, है ना। अगर मैं ऑपरेटिंग सिस्टम कह रही हूं तो ये क्या है, ये ऑर्गेनाइज्ड सेट ऑफ प्रोग्राम होता है। ये क्या होता है, है ना, यह है, यह है, इसमें लिख सकते हैं, अगर इंग्लिश वाली बात है, हिंदी वाली बात है, दोनों लिख देंगे, ठीक है। क्या लिख दिया, this is the organised set of, this is the organised set of, set of program, organised set of program, ठीक है, ऑर्गेनाइज्ड सेट ऑफ प्रोग्राम मतलब कि यह क्या है, सिस्टम। अगर हम इसकी बात करते हैं, सेट, सेट की बात करते हैं, मतलब हमारे एक प्रोग्राम, एक प्रोग्राम, दो प्रोग्राम, तीन प्रोग्राम, चार प्रोग्राम, एक साथ इकट्ठा पूरा क्या बनाएगा, सेट। और जहां पर पूरा सेट बन गया वहां मेरा ओएस काम कर रहा है, ठीक है, क्या काम कर रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके साथ साथ ये कंप्यूटर एवं यूजर के बीच में क्या करता है, एक लिंक स्थापित करने का कार्य करता है। तो यहाँ लिख देंगे यह है, यह है कंप्यूटर एवं, है ना, लिखिएगा जरा, यह कंप्यूटर एवं यूजर के बीच में, यह कंप्यूटर एवं यूजर के, यूजर के बीच में एक लिंक बनाने का कार्य करता है, एक लिंक बनाने का बनाने का बनाने का कार्य करता है, कार्य करता है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि ये क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं एक ऐसा लिंक बनाने की कोशिश कर रहा है जो मेरा कंप्यूटर और यूजर आसानी से एक्सेस प्राप्त करके बढ़िया से काम करे, है ना। हाँ, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर ही है, ये एक इंटरफेस है, बिल्कुल एग्जैक्टली, है ना। एक चीज इतना समझना है कि एक ऐसा इंटरफेस है जो मेरे कंप्यूटर और यूजर के बीच में एक ऐसा कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करना चाह रहा है जिससे मैं काम को आसानी से कर पाऊं। ठीक, उसके अलावा इसमें और क्या लिख सकते हैं, उसमें ये भी लिख सकते हैं, इसके कार्य लिख सकते हैं। ठीक है, क्या लिख सकते हैं, इसके कार्य लिख सकते हैं। देखिएगा जरा इसके कार्यों में क्या क्या आ सकता है। ठीक है, देखेंगे जरा इसके जो कार्य है वो एक एक करके लिखेंगे। सबसे पहला कि यूजर की, है ना, यूजर की कमांड को, यूजर की कमांड को हार्डवेयर तक पहुंचाने का कार्य करेगा। क्या करेगा, यूजर की, है ना, यूजर की कमांड को, जैसे मान लीजिए मैंने कोई कमांड दी, कमांड को, कमांड को हार्डवेयर तक पहुंचाने का कार्य करेगा। ठीक है, हार्डवेयर तक पहुंचाने का, पहुंचाने का कार्य करेगा। ठीक है, कार्य करेगा। इस बात का ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अब ये ऐसा कार्य अगर कर रहा है, है ना, अगर ये ऐसा कार्य कर रहा है तो ये किस कंडीशन में जाकर के ऐसा कार्य करेगा, ये भी पता होना चाहिए, है ना। ये आपको, ये आप ऑब्वियसली आपका ऑपरेटिंग सिस्टम उस समय जब, जब सॉफ्टवेयर रनिंग कंडीशन में हो, जब सॉफ्टवेयर रनिंग कंडीशन में हो, रनिंग कंडीशन में हो। देखिए थोड़ा सा, है ना, थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे और ये भी ध्यान में रखते चलेंगे कि जब भी हम कंप्यूटर को पढ़ते हैं ना, आपके लिए ये ऐसा टॉपिक है जो सच में आपको मेरिट लिस्ट तक पहुंचा सकता है। और आप लोगों का जो सिलेबस है, एक बार केवल मेरे कहने से एक बार सिलेबस देखिएगा, आपको खुद लगेगा कि आराम से 20 में से 20 लाए जा सकते हैं। ऐसा कोई डिफिकल्ट सिलेबस नहीं है, ऐसे ना ही उसमें एआई डाला है, सोचिए एआई नहीं डाला है जिसमें सिलेबस में, तो फिर क्या बात है। ठीक है भाई पांडे जी, चलिए, है ना, हाँ ठीक है भाई नितिन जी आ जाइए, इधर आ जाइए, इस पे देखेंगे, अगली चीज की तरफ बढ़ेंगे, है ना। हाँ आगे देखेंगे जरा, है ना, आगे देखेंगे, आगे और चीजों में क्या आएगा। जैसे कि अब सवाल कहाँ से बन रहा है, इस वाले पोर्शन में से कहाँ से बनता है, ये यहाँ से सवाल बन सकता है, इस वाले लाइन से सवाल बन सकता है, जो कि हमने क्या बोला, सेट ऑफ प्रोग्राम, यहाँ से पहला सवाल बन सकता है। दूसरा सवाल ये बन सकता है कि यूजर और कंप्यूटर के बीच में लिंक स्टैब्लिश कौन करता है, है ना। तो दूसरा सवाल यहाँ से बन जाएगा, कौन, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, या फिर हम कह दें सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर में कौन सा प्रिसाइजली पूछेगा तो क्या बोल देंगे, हम बोल देंगे ऑपरेटिंग सिस्टम। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा। तीसरा क्या हो जाएगा, यूजर की कमांड को हार्डवेयर तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है, यूजर की कमांड को हार्डवेयर तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है? क्या आंसर हो जाएगा? सॉफ्टवेयर। तो इसका मतलब हर एक लाइन में एक क्वेश्चन है, थोड़ा समझने का प्रयास करिए, आंसर खटाखट मिलते जाएंगे, ठीक है। चलिए, है ना, बहुत अच्छी बात है, आप सीख गए। तो आगे चलेंगे अगले एस्पेक्ट की ओर, है ना। अब यहाँ पर, यहाँ पर और क्या लिख सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, यहाँ लिखिएगा जरा। जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम की और बात करेंगे तो हम इसमें ये लिख सकते हैं कि एक ऐसा इंटरफेस प्रदान करता है, ये लिखिएगा, यह एक ऐसा इंटरफेस प्रदान करता है जिसमें, ऐसा लिखिएगा, यह है एक ऐसा इंटरफेस, है ना, यह एक ऐसा इंटरफेस प्रदान करता है, इंटरफेस, इंटरफेस प्रदान करता है, करता है जिसकी सहायता से क्या हो सकता है, जिसकी, है ना, जिसकी, जिसकी सहायता से, मतलब उसका इस्तेमाल करके, है ना। एक चीज को समझिए, ऑपरेटिंग सिस्टम तब तक ही काम करेगा जब तक हमारा क्या, जब तक हमारा प्रोग्राम चल रहा है। प्रोग्राम मतलब हमारा सॉफ्टवेयर चल रहा है एक तरीके से, ठीक है। सॉफ्टवेयर मेरा चलना बंद, मेरा ये काम भी करना बंद हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, ये इस पर्टिकुलर पोजीशन में काम करेगा, है ना, जिससे यूजर एवं कंप्यूटर के बीच में एक कम्युनिकेशन स्टैब्लिश हो जाएगी, या फिर हम कह सकते हैं जिसकी सहायता से यूजर, है ना, और कंप्यूटर, यूजर, यूजर एवं कंप्यूटर के बीच में, के बीच कम्युनिकेशन स्टैब्लिश हो सकती है। क्या हो सकती है? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन और इंटरफेस दो अलग चीजें हैं। कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन हो सकती है। देखिएगा, पहली चीज तो ये समझिए, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा, जैसे यहाँ पर मैंने क्या लिखा कि ये क्या है, यूजर को कमांड। अब यहाँ अगर ये मेरा कंप्यूटर और यूजर के बीच में एक लिंक बनाने का कार्य कर रहा है तो ये बात एकदम अलग हुई। कैसे लिंक बना रहा है, ठीक है, लेकिन क्या मेरा हार्डवेयर सॉफ्टवेयर से कम्युनिकेट कर पा रहा है कि नहीं? सॉफ्टवेयर तो हार्डवेयर से कम्युनिकेट कर रहा है, बात कर रहा है, अपनी चीजों को पहुंचा रहा है, लेकिन क्या हार्डवेयर भी ये चीज कर पा रहा है? अगर ये कर पा रहा है तो इस कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम ये कार्य को पूरी तरीके से बढ़िया तरीके से कर रहा होता है, ठीक है। उसके अलावा इसमें और, और एक और बात लिख सकते हैं, जैसे कि ये सारे के सारे हार्डवेयर डिवाइसेस को मैनेज करने का कार्य करता है, ठीक है। यह है, है ना, यह है सारे हार्डवेयर डिवाइसेस को, हार्डवेयर डिवाइसेस को मैनेज करने का कार्य करता है। क्या करता है? मैनेज करने का, मैनेज करने का का कार्य करता है। अब एक चीज समझिए, मैं इसको लिख लिख के इसीलिए बताना चाह रही हूँ ताकि साथ साथ आपके नोट्स प्रिपेयर होते रहे, कम से कम एक टॉपिक आपका स्ट्रेट कवर हो जाए आपके एग्जाम के लिए। मैं इसलिए लिख लिख के पढ़ा रही हूँ, वरना एक इमेज सामने डाल के पढ़ाना it's a very good task to go with, पर वो नहीं करना है क्योंकि आपको पेपर देना है, है ना, मजाक तो करना नहीं है, पेपर देने जाना है। और अगर हम कह रहे हैं कि 20 में से 20 सवाल, तो उसके लिए मेहनत थोड़ी सी डबल करनी पड़ेगी आपको भी और हमें भी, है ना, क्योंकि दोनों लोग करेंगे तभी जाकर के पेपर में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो समझने का प्रयास करिए, अगर इस प्रकार से नोट्स बना के या लाइन लिख के मैं पूरा लिखने का प्रयास कर रही हूँ तो इसका अर्थ यही है कि साथ साथ नोट्स बनाते जाइए, और ये तो आपको पीडीएफ जो है अवेल हो ही जाएगा, लेकिन ये ध्यान रखिए कि नोट्स आप लोग प्रॉपर बनाइए, ठीक है। हर एक टॉपिक के नोट्स अच्छे से बनाएंगे तो सब चीज रिविजन करने में आखिरी में बहुत आसान हो जाता है।
ठीक है? तो ये क्या बोला, यह सारे हार्डवेयर डिवाइसेस को क्या करने का काम करता है, मैनेज करने का काम करता है। और साथ साथ डिस्क फ़ाइल सिस्टम की अगर मैं बात करूँ, डिस्क फ़ाइल सिस्टम को भी मेंटेन साथ साथ मैनेज, है ना, क्या? डिस्क फ़ाइल सिस्टम को, डिस्क फ़ाइल सिस्टम को मेंटेन एवं मैनेज करने का, है ना, मेंटेन एवं मैनेज करने का कार्य करता है, मेंटेन एवं मैनेज करता है, ऐसा लिख दीजिएगा, ठीक है। समझ में आया ना, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं, ये कार्य करेगा। साथ साथ अगर मैं एप्लीकेशन प्रोग्राम की बात करूँ तो उसको भी यहाँ सपोर्ट करने का काम करेगा। क्या लिखिएगा, यह एप्लीकेशन प्रोग्राम को भी सपोर्ट करता है, यह एप्लीकेशन एप्लीकेशन प्रोग्राम को भी सपोर्ट करता है, प्रोग्राम को भी भी सपोर्ट करता है। Now you need to understand a single thing about operating system, क्या देखिएगा करता है। जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं तो हम केवल सिस्टम सॉफ्टवेयर को समझ रहे हैं, लेकिन क्या मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की किसी भी तरह से सहायता करता है? आंसर हाँ होगा कि ना, बताइए। क्या मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर किसी भी तरह से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की सहायता करता है? हाँ कि ना, एक बार बताइएगा जरूर, ठीक है। देखना चाहती हूँ कि आप लोग समझ पा रहे हैं चीज को कि नहीं, है ना। अच्छी बात है अगर दो, बिल्कुल दोनों चीज करते हुए चलेंगे प्रकाश जी, ठीक है। चलिए, हाँ, तो अगर मेरा ये कर रहा है तो मेरे को ये भी पता होना चाहिए कि अगर मैं सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात कर रही हूँ तो कहीं ना कहीं मैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को दिमाग में रखते हुए चलूं, साथ साथ मैं अपने यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को भी दिमाग में रखते हुए चलूं। तो हमको केवल एक नहीं अनेक पढ़ना है, ठीक है। समझना आपके ऊपर है क्योंकि आप इस चीज को सुन रहे हैं। आप ये मत सोचिए केवल सिस्टम सॉफ्टवेयर में केवल ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ना, नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम भी पढ़ना, इसके साथ साथ सारी चीजों को एक साथ रिलेट और कनेक्ट करते हुए पढ़ना है, ठीक। चलिए आगे चलेंगे अगले एस्पेक्ट पर, है ना। ये हमने पढ़ा ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। अगर अब आपसे कोई पूछे कि ऑपरेटिंग सिस्टम के टाइप्स कितने होते हैं, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम कितने भागों में विभाजित है, बताइएगा जरा, यहाँ लिखेंगे जरा। यह है, सबसे पहले सवाल पूछ सकता है, सवाल जैसे कि अब टाइप्स नंबर नहीं पूछेगा, ये पूछ लेगा कि कौन सा वाला है ना, तो ये पता होना चाहिए कि कितने भागों में विभाजित है। लिखिएगा operating system, operating operating system तीन मुख्य भागों में, ऐसे लिखिएगा, तीन मुख्य भागों में, मुख्य भागों में विभाजित है, ठीक है, मुख्य भागों में विभाजित विभाजित है, ठीक है, तीन मुख्य भागों में विभाजित है। अब वो तीन मुख्य भाग कौन से हैं, अगर आप जानते तो बताइए, किस प्रकार से हम इसको, किस आधार पे हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। हाँ जी, किस आधार पे इसको हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, एक बार, है ना, रोम का फुल फॉर्म, रोम का फुल फॉर्म नहीं पता। रोम क्या होता है भाई? रोम और रैम क्या होता है? रोम और रैम क्या होता है? इनके अलग अलग खुद इसके तीन पार्ट हैं, इसके खुद दो पार्ट हैं। इसमें तीन पार्ट में क्या है? पी रोम, ई पी रोम, है ना, और ई पी रोम। एक बार मैं आपको बता दे रही हूँ क्योंकि आप बहुत देर से यही सवाल कर रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ देखिएगा डी रैम और क्या हो जाएगा एस रैम, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये एकदम अलग टॉपिक है। ये इसका फुल फॉर्म आप पूछ रहे हैं तो अगर आप में से किसी को कमेंट में बताओ तो वो भी बता दिया करिए, ठीक है। रीड ओनली मेमोरी क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी, और इसका क्या होता है? रैम का, रैम का होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये बिल्कुल अलग चीज है लेकिन ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है। मैं इसको इरेज कर दे रही हूँ, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ देखेंगे अगली चीज की तरफ, अगली चीज की तरफ देखेंगे। अगला क्या बोला हमने, तीन भागों में विभाजित करता है। अब वो किस आधार पर विभाजित करता है? सबसे पहला, सबसे पहला यूजर के आधार पे। तो सबसे पहला हो गया यूजर बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जो किसके आधार पर हो, वो यूजर के आधार पर विभाजित किया गया हो, ठीक, ये हो गया पहला। दूसरा क्या हो जाएगा, इसी में दूसरा हो जाएगा आपका, इसी में दूसरा लिख लीजिएगा डेवलपमेंट, डेवलपमेंट यहाँ लिखिएगा development base, development based operating, development based operating system, ठीक है, डेवलपमेंट बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। और एक और है ना, तीन बोला, एक और आप मुझे बताइएगा किस और आधार पे किया जा सकता है। वर्क बेस हो, वर्क मोड बेस हो सकता है, क्योंकि काम के आधार पे भी होना चाहिए ना। नहीं वो सब तो है, वो तो अलग अलग पार्ट्स में आएगा, वो तो आप बहुत अंदर चले गए अभी, है ना, वो ऊपर का नहीं है, मेन तो ये है जिसके आधार पे डिवाइड होता है, ठीक है। तो यहाँ तीसरा क्या हो जाएगा, वर्क, है ना, क्या हो जाएगा, work mode based operating system, क्या हो जाएगा, work mode based operating system, ठीक है। अब देखिएगा जरा इस चीज को समझने का प्रयास करिएगा कि अगर ये तीन है, जैसे कि यूजर, डेवलपमेंटल या फिर डेवलपमेंट, या फिर आपका तीसरा जो है वो है वर्क मोड। अगर इन तीनों के आधार पे मैं डिवीजन करूं, है ना, अगर इन तीनों के आधार पे मैं डिवीजन करूं, एक चीज समझने वाली है, एक चीज समझने वाली क्या है कि सबसे पहला मैं इसको पढ़ूँगी, कौन से वाले को देख लीजिए, user based operating system, user के आधार पे, एक यूजर कर रहा है, अनेक यूजर कर रहे हैं, उस आधार पे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, मैं इसको आ जाती हूँ सेकंड वाले पर, जिसमें हम सबसे पहला पढ़ेंगे। सबसे पहला कौन सा बोला, यूजर बेस्ड, कौन सा बोला, यूजर बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। क्या बोला हमने, यूजर बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर यूजर बेस्ड को समझें, ठीक है, अगर यूजर बेस्ड को समझें तो यूजर बेस्ड में क्या आता है, है ना, यूजर बेस्ड में क्या आता है, इधर देखिएगा, यूजर बेस्ड जो है यह है, यह ऑपरेटिंग सिस्टम का, लिखिएगा, यह ऑपरेटिंग सिस्टम का, का एक मुख्य भाग है, ठीक है, एक क्या है, एक मुख्य, एक मुख्य भाग है, ठीक है, क्या है, एक मुख्य भाग है। साथ साथ ये समझने वाली बात है, यह यूजर के आधार पर, यह यूजर, यूजर के आधार पर आधार पर विभाजन करने का कार्य करता है। विभाजन विभाजन करने का, डिवाइड करने का, है ना, विभाजन करने का कार्य करता है, कार्य करता करता है, ठीक है। क्या करता है? यूजर के आधार पर विभाजन। अब देखिए समझिए, ये जो शब्द बोला यूजर, ये कैसे इस इस बेसिस पर कैसे डिवाइड करेगा? ये इस बेसिस पर दो तरीके से डिवाइड कर सकता है, ये इस बेसिस पर दो तरीके से डिवाइड कर सकता है। अब वो दो, दो तरीके कौन से हो सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल, ये पहली क्लास है, डेमो क्लास है और बेहतरीन तरीके से पढ़िए, कहीं कोई दिक्कत आती है तो बताइए, ठीक है। हाँ ठीक है, चलिए TECHNICIAN GRADE 1, यहाँ ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, यूजर दो हिसाब से डिवाइड करेगा। सबसे पहला हो जाएगा सिंगल यूजर, क्या हो जाएगा? सिंगल यूजर। दूसरा क्या हो जाएगा? मल्टी यूजर, ठीक है। पहला क्या हो जाएगा? सिंगल यूजर, दूसरा क्या हो जाएगा? मल्टी यूजर। सिंगल यूजर समझ रहे? सिंगल यूजर का मतलब क्या हुआ? सिंगल यूजर का मतलब हुआ जो केवल एक यूज कर रहा हो, है ना, केवल एक जो यूज कर रहा हो उसे क्या कहेंगे? सिंगल यूजर। उसी तरह दूसरी दूसरी अगर तरफ हम जाएं, दूसरी तरफ को समझें अगर, तो वहां क्या होता है? सिंगल यूजर के अलावा एक मल्टी यूजर शब्द भी दे रखा है, है ना। मल्टी यूजर मतलब अनेक, ये क्या है? ये है एक और ये है अनेक, है ना। ये क्या है? ये है एक और ये क्या है? अनेक, ठीक है। चलिए समझिएगा जरा, ठीक है। ये हो गया एक और अनेक। अब वो कैसे हुआ वो भी देखिएगा। चलिए सबसे पहला लिखेंगे सिंगल यूजर, है ना, यहाँ लिखेंगे सबसे पहला कौन? Single user, single user operating system. Single user operating system मतलब यह है यूजर बेस्ड, यूजर आधारित, यूजर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूजर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है जिस जिसमें जिसमें केवल एक, जिसमें केवल, जिसमें केवल एक यूजर, है ना, एक यूजर यानी एक व्यक्ति, एक यूजर अर्थात क्या, व्यक्ति, एक व्यक्ति, ठीक है, एक व्यक्ति कार्य कर सकता है, ठीक है, क्या कर सकता है? कार्य कर सकता है, ठीक है, क्या कर क्या कर सकता है? कार्य कर सकता है, एक समय पर एक ही कार्य कर सकता है। इसके साथ साथ इसका उदाहरण भी लिखिएगा। इसका उदाहरण क्या हो सकता है आपके अनुसार? इसका उदाहरण क्या होना चाहिए जो परफेक्टली एकदम सही बैठ जाए इस जगह पे, बताइए इसका उदाहरण क्या होना चाहिए, है ना। सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम, है ना, बिल्कुल, very good Kuldeep ji, very good भाई, ठीक है, हाँ वेरी गुड ओम प्रकाश जी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, इतना प्रयत्न कर रहे हैं लिखने का, बहुत अच्छा लगा है देख के। उदाहरण अगर मैं बोलूं तो उदाहरण क्या हो जाएगा? उदाहरण हो जाएगा इसका एक सुंदर सा नाम जिसका नाम क्या है? एम एस डॉस। अब एम एस डॉस जानते हैं तो बताइए, नहीं जानते तो मैं बताती हूँ। एम एस डॉस क्या होता है? एम एस मतलब माइक्रोसॉफ्ट वाला पोर्शन हो गया, उसको थोड़ा साइड रखते हैं। डॉस क्या है? इधर ये जो डॉस है, ये डॉस क्या है? ये है आपका डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं तो क्या हम इसे अलग रख सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं रख सकते ना। तो आंसर क्या होना चाहिए इस हिसाब से? एम एस डॉस, मतलब कि डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर मुझे कभी भी सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम से सवाल आता है और बोलता है कि निम्नलिखित विकल्पों में से सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम को चयन करें, तो आपको पता होना चाहिए एम एस डॉस सबसे पहले नंबर पर आ रहा होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। सवाल कहीं से भी बन सकता है, सवाल कहीं से भी आ सकता है, हमको सब कुछ पढ़ना है, कहीं से कुछ भी छोड़ना नहीं है। ठीक, हाँ बिल्कुल। आगे चलेंगे थोड़ा सा और, दूसरा आता है मल्टी, है ना, कौन सा? मल्टी यूजर। यहाँ लिखेंगे कौन सा आता है, दूसरा हम लिख लेंगे मल्टी यूजर। क्या लिख लेंगे? मल्टी यूजर। सेकंड लिखिएगा मल्टी यूजर ओएस, मतलब कि मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम लिखिएगा। यह है यूजर आधारित, यह है यूजर आधारित, यह यूजर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें, जिसमें एक समय में, जिसमें एक समय में, है ना, जिसमें एक समय, जिसमें एक समय में एक से अधिक, एक से अधिक लोग, अधिक लोग या लोग या फिर यूजर, यूजर कार्य, है ना, क्या कर सकते हैं? कार्य कर सकते हैं। ठीक है भाई, कार्य कर सकते हैं। ठीक है, उसके साथ साथ इसका उदाहरण क्या हो जाएगा? चलिए इसका उदाहरण आप मुझे बताइएगा, इसका उदाहरण मैं क्या लिख लूं, आपके हिसाब से क्या लिख लेना चाहिए बताइए। इसका उदाहरण क्या लिख लूं भैया? हाँ जी, इसका उदाहरण क्या, यूनिक्स लाइनक्स लिख सकती हूँ, है ना? बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, कल से तो बिल्कुल हर चीज एकदम बेसिक से ही शुरू होगी। ये तो एक तरीके से आपकी क्लास है, है ना, जहाँ पे आपकी डेमो क्लास आपकी हो रही है। तो आपका एक ऐसा टॉपिक मैं आज लाई हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक टॉपिक है, जो आपके सिलेबस में पूछा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ आंसर में क्या लिख सकती हूँ मैं, यहाँ पे लिख सकती हूँ लाइनक्स और यूनिक्स। ठीक है, चलिए डन हो गया, यहाँ तक समझ में आया? बोलिए, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, किसी प्रकार के दुख कष्ट तकलीफ पीड़ा हो तो बताइएगा, और अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक वाले बटन को ऐसे दबाते हुए चलिएगा। ठीक है, चलिए भाई आगे चलेंगे अगले पर। अभी हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा यूजर बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। आपने बोला हाँ जी मैम हो गया कवर, आगे चलते हैं आप, मतलब कि ये हो गया कवर, हमने इसमें लिख भी लिया इसके बारे में और हमने इसमें समझ भी लिया। क्या बोला, यूजर बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम दो भागों में विभाजित होता है, एक होता है सिंगल यूजर, एक होता है मल्टी यूजर। सिंगल यूजर का अर्थ क्या होता है, जहां पर केवल एक व्यक्ति काम कर रहा हो एक समय पर। मल्टी यूजर क्या होता है, जिसमें एक समय पर एक से अधिक लोग कार्य कर रहे हो। ठीक है, आगे चलेंगे।
अब आता है डेवलपमेंट बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम और जब डेवलपमेंट बेस्ड पढ़ना होता है तो इसमें अथा सागर है, मतलब इसमें बड़ा सारा है, ठीक है। तीसरा देखते हैं पहले work mode based operating system, ठीक है, work mode based operating system. अब इसको पढ़ने से पहले इसको पढ़ना जरूरी है, इसीलिए मैं इसको थोड़ा सा बाद में कराऊँगी, तो इसीलिए डेवलपमेंट जो है उसको पहले करते हुए चलेंगे, फिर चलेंगे आगे। चलिए डेवलपमेंट बेस्ड की अगर मैं बात करूँ, यहाँ लिखते हैं डेवलपमेंट बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, तो इसमें क्या क्या आता है? डेवलपमेंट बेस्ड में सबसे पहला आता है, सबसे पहले ये किस किस बेसिस पर आधारित है, यह है, यह है डेवलपमेंट के, है ना, यह मतलब जो विकास होगा, जिस तरह से डेवलपमेंट होगा, है ना, डेवलपमेंट के, डेवलपमेंट पर आधारित है, आधारित, डेवलपमेंट पर आधारित है, ठीक है। और ये क्या है अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, ये क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। चलिए देखिएगा जरा, है देखिएगा डेवलपमेंट बेस में क्या क्या आता है, सीरियल, बैच, डिस्ट्रीब्यूटेड, ये सब आता है। लिखिएगा एक एक करके। सबसे पहला लिख लेंगे सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। मैं ओएस का मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम से ही है, ठीक है, दिमाग में रखिएगा। ओएस का मतलब क्या है, है ना, ओएस का मतलब क्या है, ओएस का मतलब है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, भूलना नहीं है, ठीक। शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे ओएस, क्योंकि बार बार operating system, operating system, operating system लिखेंगे तो, तो हमारे नोट्स बन गए। एक हो गया सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा आ जाता है कौन सा, दूसरा आ जाएगा आपका बैच प्रोसेसिंग। कौन सा आ जाएगा, बैच प्रोसेसिंग, है ना, या फिर आप इतना केवल लिख लीजिए बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, इतना लिख लीजिए। चलिए तीसरा लिखिए एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम, क्या लिखिए, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। एक और लिखिए, फोर्थ लिखिए नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, क्या लिखिए, नेटवर्क ऑपरेटिंग, है ना, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है भाई। इसके बाद क्या लिख सकते हैं, और क्या लिख सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, क्या लिख सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ लिख लेंगे एक और, कौन सा, डिस्ट्रीब्यूटेड, फिफ्थ नंबर का, ठीक है, क्या लिख लेंगे, डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक। सिक्स्थ ले लेंगे डिस्ट्रीब्यूटेड के अलावा, डिस्ट्रीब्यूटेड के अलावा कौन सा आ जाएगा, मल्टी टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। उसके अलावा कौन सा आ जाएगा, उसके अलावा आ जाएगा मल्टी प्रोग्रामिंग, है ना, नेटवर्क वाला हमने लिख लिया है ना, हाँ ठीक है, multi programming, multi programming operating system, ठीक है। इसमें आपका टीएसओएस भी आता है। टीएसओएस जानते हैं क्या है, time sharing operating system, time sharing operating system, ठीक है। और इसमें आरटीओएस भी आता है, आरटीओएस मतलब रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। मल्टीटास्किंग भी आता है, ठीक है। तो बहुत सारे हैं जो यहाँ पर कवर कर रहे होंगे आप, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे इत्यादि लिख देती हूँ क्योंकि पूरा इस स्लाइड में नहीं आ रहा है, हम एक एक करके जब पढ़ेंगे तो हम सारे पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ लिख लेंगे पीटीओ, अगला पन्ना, ठीक है। चलिए देखेंगे जरा, सबसे पहला, सबसे पहला क्या दे रखा है, सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम।
सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम से क्या समझ में आ रहा है? जो टीवी में मम्मियाँ सीरियल देखती हैं हमारी, नहीं, वो नहीं होता है, वो दूसरा सीरियल है। ये सीरियल क्या होता है? अच्छा उससे भी समझ सकते हैं, वो एपिसोड बाय एपिसोड चलता है ना, one two three four five six, है ना। तो ऐसे ही सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम भी काम करता है, one two three four five six, मतलब एक कोऑर्डिनेटेड ऑर्डर में, मतलब एक से आगे की तरफ, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह, वो सीरीज में चलेगा, एक सीरियल में चलेगा। सबसे पहला क्या आ जाएगा? सबसे पहला लिख लेंगे सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या लिख लेंगे? सबसे पहला लिख लेंगे, यहाँ लिखिएगा फर्स्ट, क्या लिखिएगा? सीरियल, सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या लिख लीजिएगा? Serial operating system. तो ये क्या है? सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? ये एक के बाद एक कार्य को करने का काम करता है, ऐसा लिख सकते हैं। यह है, यह है, यह है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम किसके आधार पर? यह ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलपमेंट के आधार पर कार्य करता है, डेवलपमेंट के आधार पर, आधार पर विभाजित है, ठीक है, विभाजित है। अब देखिएगा कैसे, ठीक है, कैसे। सबसे पहला यह है एक समय पर एक कार्य करता है, ऐसे लिखिएगा, या फिर यह एक कार्य के बाद यह, यह एक के बाद दूसरा कार्य करता है, दूसरा कार्य, दूसरा कार्य करता, करता है। मतलब कि एक कार्य करेगा, है ना, एक के बाद दूसरे कार्य को करने का काम करेगा। अब मैं आपको समझाती हूँ काम कैसे करता है, देखिएगा, थोड़ा सा ध्यान देके देखिएगा। चलिए यहाँ देखेंगे, जैसे कि मान लीजिए ये मेरा है फर्स्ट काम, ठीक है, ये मेरा क्या है, ये मेरा है फर्स्ट काम। जैसे आप मान लीजिए ये है मेरा दूसरा काम, ठीक है, ये जैसे मान लीजिए ये हो गया मेरा दूसरा काम, ठीक है, और फिर इधर आ जाते हैं थोड़ा सा और नीचे, ये हो गया मेरा तीसरा काम, ठीक है, ये क्या हो गया, ये हो गया मेरा तीसरा काम, ठीक। अब मैंने इसमें लिख दिया पहला काम मतलब जॉब वन, दूसरा काम मतलब जॉब टू, तीसरा काम मतलब जॉब थ्री। अब बीच में जो लगा हुआ होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ पर जो ये होता है, ठीक है, ये क्या है, ये है क्या एक्चुअल में, है ना, ये एक्चुअल में है क्या, ये भी पता होना चाहिए, और ये क्या काम करेगा आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। ये क्या है आपका, ये वाला पोर्शन आपका, है ना, ये वाला पोर्शन आपका क्या है, सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। ये क्या है, सीरियल ऑपरेटिंग, ठीक है, सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। डायग्राम से मैं इसीलिए बताने का प्रयास कर रही हूँ ताकि आप लोग दिमाग में इसे आसानी से रखें, बाद में भूले नहीं कि अरे इसमें क्या पढ़ा था और उसमें क्या पढ़ा था, ठीक है। अब सबसे पहला जो है, जैसे कि मान लीजिए मेरा यहाँ पर आया पहला कार्य, है ना, पहला कार्य मेरा आया। अच्छा, इधर इस साइड होता क्या है, इस साइड क्या होता है आप जानते हैं, इस साइड क्या होता है, इस साइड ये जो ये चीज है, है ना, ये थोड़ा सा स्पेस कम है लेकिन ठीक है समझ लीजिएगा। ये जो ये चीज है यहाँ पर ये क्या है, ये एक्चुअल में क्या है, जो आखिरी में जाकर के जहां पे ये एंड हो रहा है, है ना, आखिरी में जहाँ कर जा, जाकर जहाँ पर ये क्या हो रहा है, एंड हो रहा है, है ना, यहाँ लिखिएगा सबसे पहले जॉब वन काम करेगी, ठीक है, जॉब वन गई, ठीक है। दूसरा सेकंड नंबर पे आएगी, सेकंड नंबर पे आएगी आपकी जॉब टू, मतलब जॉब टू को जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, ये इधर तक आ गया पूरा, ठीक। और उसके बाद जाएगी आपकी जॉब थ्री, तो जॉब थ्री को जाने में तो सबसे ज्यादा टाइम लग रहा है। तो ये जो जा रहे हैं ये कहाँ जा रहे हैं, किसके घर जा रहे हैं, ये जा रहे हैं हमारे सीपीयू भाई साहब के पास। किसके पास? सीपीयू माने central processing unit, central processing है ना, लिख दीजिएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग यूनिट। बोलिए समझ में आया? हाँ कि ना? एक बार फटाफट से जल्दी से बताएँगे, समझ में आया? ठीक लग रहा है? समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? बताइए। हाँ हाँ जी ठीक है, बातें मत करिए, बातें करने से कुछ नहीं होगा, सवाल आने वाले हैं पेपर पे, बातें नहीं आएँगी। अगर बातें आती तो फिर तो आज बिल्कुल खतरनाक खतरनाक व्यक्ति अच्छी अच्छी पोस्ट पे बैठे होते, ठीक है। चलिए हाँ अब आगे चलेंगे, है आगे चलेंगे आगे वाले पोर्शन पे। अब आते हैं दूसरी चीज पर, ये हो गया सीरियल ऑपरेटिंग सिस्टम। अब आता है दूसरा, जिसको हम क्या कहते हैं, जिस किस नाम से जानते हैं, हम उसको जानते हैं बैच प्रोसेसिंग के नाम से। किस नाम से जानते हैं? हम उसको जानते हैं बैच प्रोसेसिंग के नाम से, यहाँ लिखिएगा, या फिर बैच ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से। बैच ऑपरेटिंग है ना, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक। चलिए बैच ऑपरेटिंग सिस्टम ये क्या है, यह भी क्या है, यह डेवलपमेंट के आधार पर है, मतलब डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के आधार पर ऑपरेटिंग सिस्टम है, के आधार पर, आधार पर क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम है। ये किसके आधार पर, हमारे डेवलपमेंट के आधार पर ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। जब ये क्या करता है, है ना, एक कार्य को, एक जैसे कार्य को एक साथ करने का कार्य करता है। यहाँ लिखिएगा, एक जैसे कार्य को, एक जैसे कार्य को, कार्य को एक साथ, एक साथ करने का, करने का कार्य करता है, कार्य करता है। अब देखिए इसमें भी आखिरी में क्या होगा, इसमें भी आखिरी में क्या होगा, इसमें भी आखिरी में होगा सीपीयू। क्या होगा इसमें भी आखिरी में, इसमें भी होगा सीपीयू, ठीक है। क्या हो जाएगा, यहाँ लिख लीजिएगा, यहाँ पे लिख लीजिएगा थोड़ा सा इसको सीपीयू, सीपीयू क्या है, central processing, central processing unit. अब देखिए मेरी कोशिश ऐसी ये जा रही है कि अगर मैं इसको नोट्स बना के कोशिश कर रही हूँ रखने की आपके सामने, तो आप लोग थोड़ा सा एक नोटबुक खोल के बैठे ताकि सारी चीजें समझ में आ रही हो, ठीक। बीच में आ जाता है एक, जैसे कि उसमें आया जिसको हम क्या कह रहे हैं, बैच प्रोसेसिंग सिस्टम, क्या कहते हैं, बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या लिख देंगे यहाँ पे, यहाँ लिख दीजिएगा बैच प्रोसेसिंग, लिखिए बैच, बैच प्रोसेसिंग बैच प्रोसेसिंग सिस्टम लिख दीजिए, चलिए। बैच प्रोसेसिंग सिस्टम या बैच ऑपरेटिंग सिस्टम इस तरह से भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है। ठीक है, यहाँ हम ब्रैकेट में इधर लिख देते हैं ओएस, मतलब ये एक तरीके से ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक, अब यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से गए कार्य, यहाँ से क्या गए, यहाँ से गए कार्य। जैसे मान लीजिए यहाँ ना बड़े सारे कार्य थे, यहाँ था वन, यहाँ था टू, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे हम इसको कलर कर लेते हैं। हाँ देखिएगा, एक यहाँ बोला, उसके बाद क्या बोला, एक बोला यहाँ, है ना, एक बोला यहाँ, यहाँ पे इसको सबको इस तरह से रखिएगा ताकि समझ में आए कि सारे क्या हैं, सारे क्या हैं, सारे जॉब हैं, ठीक है, सारे क्या हैं, सारे जॉब हैं, सारे कार्य हैं तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको भी सेम कलर से कर दिया। अब आप समझिएगा, ठीक है, अब आप थोड़ा समझिएगा कि यहाँ पे एक और हमने ले लिया, बस ये आखिरी लेंगे, इसके बाद नहीं। जैसे ये वाला है सबसे ऊपर वाला, सबसे ऊपर वाला जॉब वन, ठीक है, job two, job three, job four. आप समझिएगा मेरे पास चार काम है, लेकिन ये चारों को एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक नहीं करता है। बैच प्रोसेसिंग के अपने अलग उसूल हैं। क्या क्या उसूल है वो समझने वाली बात है कि जॉब वन, जॉब थ्री एक जैसा काम कर रहे हैं तो ये एक बन के जाएँगे। जॉब टू, जॉब फोर एक जैसा काम कर रहे हैं तो ये एक बन के जाएँगे। मतलब जब ये बैच प्रोसेसिंग से होते हुए आगे बढ़ जाएगा तो केवल यहाँ पर दो जॉब रह जाएँगी, एक रह जाएगा जॉब वन और एक रह जाएगा जॉब टू। बोलिए समझ में आया, हाँ या ना? फटाफट से समझ में आया, क्लियर हुआ, कोई दिक्कत तो नहीं है? यहाँ से वहाँ तक का रास्ता जो इसने पूरा पूरा रास्ता जो इसने देखा, इस कंडीशन में हमें ये समझ में आया कि यहाँ पर इसे चाहिए इसका पेयर। अब मान लीजिए मेरे पास एक क्लास है, है ना, मेरे पास क्या है, एक क्लास है। जैसे कि अब मेरे पास यहाँ पर कुछ बच्चे हैं, कुछ बच्चे हैं वीपीओ के, ठीक है। अब कुछ बच्चे जैसे मान लीजिए वीपीओ वीपीओ चार पाँच जगह है, है ना, वीपीओ का स्टूडेंट यहाँ पे भी बैठा है, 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 ठीक है, फिर यहाँ पे भी बैठा है। अब मेरा यहाँ पे बैठा है सीजीएल का बच्चा, ठीक है, सीजीएल यहाँ बैठा है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, थोड़ा समझाने का प्रयास कर रही हूँ, समझिएगा। सीजीएल यहाँ बैठा है, फिर सीजीएल यहाँ बैठा है, फिर सीजीएल यहाँ बैठा है, ठीक है, यहाँ बैठा है सीजीएल, ठीक। तो इस प्रकार से सीजीएल बैठा है। अब यहाँ पे grade one, technician grade one बैठा है, ठीक है, टेक यहाँ बैठा है, टेक माने टेक्नीशियन वाला, ठीक है, टेक माने टेक्नीशियन वाला, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब ये कुछ इस प्रकार से है। अच्छा पता है, ये आप अगर पढ़ते, जैसे आपका सिलेबस में एक और चीज अगर होती, क्योंकि वीपीओ का सिलेबस कंप्यूटर का इससे टफ है जो आपका है, ये मैं आपको बता दूँ। जो आपका सिलेबस है वो आपका इजी सिलेबस है और जो वीपीओ का सिलेबस है वो टफ है। अगर विश्वास ना हो तो एक बार खोल के देख लेना सिलेबस, ठीक है। वीपीओ वाले इधर हो गए, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपका बहुत ईजी है कि ऐसे हो जाएगा, ऐसे नहीं होगा, पढ़ना पड़ेगा उसके लिए, ठीक है, उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, इस बात का ध्यान दीजिए। तो अगर एक तरीका तो ये है कि मैं ऐसे फैला के बच्चों को बिठा दूं, या फिर एक तरीका ये है कि मैंने कहा कि चलो ठीक है, आपने अपनी बात कह ली, मैं अब अपनी बात कहती हूँ कि मैंने कर दिया है ना, मैंने इसको ऐसे कर दिया कि नहीं भैया मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, बच्चे मेरे मिक्स हो गए हैं इधर उधर, सब कुछ काम कहीं हो रहा है, कुछ काम गलत हो जा रहा है, कुछ ये हो रहा है, कुछ वो। तो मैंने किया वीपीओ का अलग से बैच बनाया, फिर मैंने ऐसे ही सीजीएल का अलग से बैच बनाया, फिर मैंने ऐसे ही टेक्नीशियन का अलग से बैच बनाया। तो जब मैंने ये बैच बनाए, ये तीन, तो ये अब क्या होंगे, बैच के हिसाब से प्रोसेस होने के लिए जाएंगे। समझ में आया? बोलिए हाँ या ना, है ना? हाँ बिल्कुल, कल से आपकी इसकी क्लास 12 बजे शुरू हो जाएगी, है ना, 12 बजे क्लास रोज होगी, तो एकदम बेहतरीन तरीके से उस कोर्स से जुड़ जाएंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। और एग्जाम में 20 के 20 दिलाने का काम हमारा है, मेहनत आपकी होने वाली है, रिविजन आपकी होने वाली है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमको समझ में आया कि अगर मैं बैच बना लेती हूँ तो मेरा काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ये बड़ा गिचमिच लग रहा था कि बच्चे कोई इधर है कोई उधर है, इससे हमने क्या कर लिया, एक बैच बना लिया, ठीक। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम इसी तरह कार्य करता है, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम इसी तरह कार्य करता है, पूरे काम को एकदम बेहतरीन तरीके से करने का कार्य करता है, ठीक है। चलिए उसके अलावा देखेंगे जरा, है ना, और इसमें क्या आता है। देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम एक क्लास में कराना आसान बात नहीं है। आसान मतलब अगर आपके एग्जाम के पूरे पर्सपेक्टिव से चलें तो आसान नहीं है। अगर हम इसको केवल ऊपर ऊपर से देखना चाहें तो हम आधे घंटे में भी ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ सकते हैं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब चलेंगे थोड़ा सा आगे, ठीक है। मैं इन दोनों को हटा देती हूँ फॉर मतलब स्पेसिफिक रीजंस कि यहाँ बैच ऑपरेटिंग सिस्टम आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए यहाँ देखेंगे जरा, इसको हटा लेते हैं और इसको हटा लेते हैं, है ना, ताकि कोई दिक्कत ना हो बाद में। हाँ चलिए एक और बनाते हैं। हाँ अब आते हैं थर्ड वाले पर, रुक जाइए। अब आते हैं किस पर, थर्ड वाले पर। हमने क्या पढ़ा अभी, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम डन हो गया। अब आते हैं किस पर, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम पर। किस पर आएंगे, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। थर्ड आ गया कौन सा, थर्ड आ गया कौन सा, एम्बेडेड, ठीक है, embedded operating, embedded operating system, ठीक है, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। बोलिए समझ में आया ना अभी तक? एक बार पहले मुझे सभी लोग बता दें, यहां तक क्लियर हुआ ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? जितने क्लास में है फटाफट से एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में फटाफट से एक बार लिख देंगे, समझ में आया कि नहीं, है ना, है ना, ठीक है, फटाफट से बताइएगा। चलिए भाई समीर जी समझ में आ रहा है सभी लोगों को? सभी लोगों को क्या बताएंगे, अपना ही बताइए समीर जी। चलिए यहाँ देखेंगे जरा एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। यह ऑपरेटिंग सिस्टम को, है ना, ये क्या करता है, यहाँ इस तरह से लिखेगा, इस तरह से लिखेगा ऑपरेटिंग सिस्टम, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम यह यह डेवलपमेंट के बेसिस पर, यह डेवलपमेंट के बेसिस, डेवलपमेंट डेवलपमेंट पर आधारित होता है, पर आधारित आधारित होता है। यह यह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर उपस्थित होता है। यह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है ना, यह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर के अंदर उपस्थित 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 होता है, ठीक है, के अंदर उपस्थित होता है। मतलब कि अगर जैसे मैंने मान लीजिए स्मार्ट वॉच की बात करी, तो स्मार्ट वॉच अगर मैं बात करूं डिजिटल वॉच की, है ना, किसकी बात करूं, डिजिटल क्लॉक की बात करूं, किसकी बात करूं, डिजिटल क्लॉक की बात करूं, तो डिजिटल क्लॉक कैसे काम करता है? डिजिटल क्लॉक के अंदर क्या होता है? डिजिटल क्लॉक के अंदर एक स्पेसिफिक एम्बेडेड कंप्यूटर होता है जिसकी सहायता से वो एग्जैक्ट टाइम बता रहा होता है, ठीक है, हाँ ठीक है, जिसकी सहायता से, है ना, जिसकी सहायता से वो स्पेसिफिक काम बता रहा होता है। हाँ जी कुलदीप जी समझ में आ रही है आपकी बात, ठीक है, दिक्कत मत लीजिए, ठीक, हाँ जी, है ना। अच्छा ओवर हो गया कि इतने में ही ओवर हो गया, इतने में ओवर कैसे हो गया? अभी तो बहुत कुछ बाकी है, अभी तो, अभी तो ये शुरुआत है, अभी तो पिक्चर बाकी है, ठीक है। डिजिटल क्लॉक की अगर मैं बात करूं तो डिजिटल क्लॉक का केस कहाँ आ जाएगा, इसमें भी क्या आ जाता है हमारा एम्बेडेड कंप्यूटर, क्या आ जाता है, एम्बेडेड कंप्यूटर आ जाता है। चलिए ठीक है, हमने कहा ओके। उसके बाद यह रोम है ना, यह रोम में उपस्थित होता है, ये इंपॉर्टेंट बात है। क्या यह है, यह रोम में, रोम में उपस्थित, उपस्थित होता है, यह रोम में उपस्थित होता है, ये एक और पॉइंट हो गया। इसका इस्तेमाल घर के उपकरणों में किया जाता है, क्या लिख लीजिएगा, इसका इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल, इस्तेमाल घर के उपकरणों में, घर के उपकरणों में किया जाता है, ठीक है, किसमें किया जाता है, घर के उपकरणों में इसका इस्तेमाल होता है, में किया जाता है, किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा जरा इस बात का। तो अगर हमको ये क्लियर है कि अगर जितने भी मेरे उपकरण घर पे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ उसमें अगर मेरा एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि अगर हम माइक्रोवेव की बात करें, कुछ उदाहरण लिख लेते हैं यहाँ पे, है ना, कुछ उदाहरण लिख ही लेते हैं ताकि बाद में याद रखिएगा, तो अगर एग्जाम्पल्स दिमाग में आते हैं तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए तो यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स लिख लेंगे, यहाँ कुछ एग्जाम्पल लिख लेंगे, आइए इधर लिख लेते हैं एग्जाम्पल्स, ठीक है। क्या क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, जैसे कि आपने लिखा मान लीजिए डीवीडी प्लेयर, क्या लिखा, डीवीडी, डीवीडी प्लेयर। आपने लिखा माइक्रोवेव, क्या लिखा, माइक्रोवेव। हमने क्या बोला था, डिजिटल, डिजिटल क्लॉक, क्या बोला था, डिजिटल क्लॉक। आप यहाँ पर कार मैनेजमेंट सिस्टम भी लिख सकते हैं, कार मैनेजमेंट सिस्टम, क्या लिख लेंगे, कार Management, car management system, ठीक है। तो बहुत से आते हैं वैसे तो इसमें कार मैनेजमेंट सिस्टम भी हो गया, वॉशिंग मशीन भी आ जाएगा इसमें, ठीक है। क्या आ जाएगा? वॉशिंग, वॉशिंग मशीन, क्या आ जाएगा? वॉशिंग मशीन, ठीक है। तो we have a lots of options and specifically examples in this condition. यहाँ पर एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर बहुत कुछ आता है, केवल एक दो नहीं, अनेक प्रकार की चीजें, ठीक है। एक दो नहीं आता, अनेक प्रकार की चीजें आती हैं। अब चलेंगे थोड़ा सा और आगे। I hope यहाँ तक समझ में आया होगा सभी लोगों को, है ना। आगे देखेंगे, अब इसके आगे वाले पोर्शन पर इसका डायग्राम देख लेते हैं पहले कैसा बनेगा। एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार से दिखेगा, जैसे कि सेंटर पे मान लीजिए क्या है एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम, इसके साथ साथ क्या होता है, इसके साथ साथ होता है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, इसके साथ डिवाइस ड्राइवर भी होता है, यहाँ लिखेगा डिवाइस, डिवाइस ड्राइवर भी होता है, ठीक है। और क्या लिख लीजिएगा, डिवाइस ड्राइवर लिख लीजिएगा, यहाँ लिख लीजिएगा क्या, रेफरेंस बोर्ड, है ना, यहाँ लिख लीजिएगा रेफरेंस बोर्ड डिजाइन, ये दो इससे लिख लीजिए, चलिए कोई बात नहीं। रेफरेंस बोर्ड डिजाइन क्या लिख लीजिएगा, रेफरेंस, है ना, रेफरेंस बोर्ड डिजाइन, ठीक है। जब पीडीएफ देखेंगे तो उसमें सारी चीजें एक ही जगह पे मिल जाएँगी और जितने भी फर्मवेयर आते हैं वो इसी के अंदर आते हैं। तो आप यहाँ पे इस चीज को दिमाग में रखिएगा, है ना, जैसे कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। तो साथ साथ जितनी भी चीजें एक साथ क्या है, ये सब की सब इंटरकनेक्टेड है, ये सारी एक साथ क्या है, इंटरकनेक्टेड है, ठीक। चलिए ये ध्यान रखिए किसमें आती है, ये आती है आपकी embedded, embedded operating system, embedded operating system. बोलिए समझ में आया? अगला देखेंगे, अगला वाला क्या कहता है, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद आता है आपका नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या आता है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। हाँ जी, आरटीओएस क्या होता है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। मतलब कि अगर हम ये समझे, जैसे मेट्रो किस किस ने देखी है, एक बार ऐसे करिए कमेंट सेक्शन में, मेट्रो किस किस ने देखी है। मेट्रो का जो गेट होता है, मेट्रो का जो गेट होता है वो क्या होता है, खुलता और बंद होता है जैसे, है ना। तो वो जितनी देर में खुल बंद हो रहा है, कभी भी अपने आसपास से थोड़ा सीखा करिए। जैसे क्या होता है, कभी भी आप कुछ ना कुछ ऐसी मशीनरी चीज देख रहे होते हैं जिसमें आपका कोई ना कोई कंप्यूटर का ऐसा भाग इस्तेमाल हो रहा होता है जो आपको फटाफट से क्लिक करता है कि अच्छा हाँ, इसमें तो हमने यही डेफिनेशन पढ़ी थी। ये केवल पढ़ने मात्र की चीजें नहीं, ये सब इंप्लीमेंट करने की चीजें हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा कोशिश करा करिए। हाँ, सेंसर बेस्ड होता है एग्जैक्टली। आरटीओएस के अंदर क्या होता है, जितने लोगों को आरटीओएस नहीं पता मैं उनको बता दूँ, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, क्या होता है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। ओएस तो याद ही है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। चलिए डन हो गया, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात हो तो बताइएगा, है ना। हाँ, अब एक चीज और समझिएगा, यहाँ पर एक चीज और समझिएगा, जब हम डेवलपमेंट की बात करेंगे तो इसमें हमारा फोर्थ वाला, हमने फोर्थ कवर कर लिया, अब हम, अ, फोर्थ पे आते हैं, ठीक है, तीन हो गए कवर, फोर्थ वाला देखते हैं। फोर्थ वाला क्या है, नेटवर्क बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, या फिर हम लिख सकती हूँ नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या लिख सकते हैं, network operating, network operating system, ठीक है। नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या आता है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ये सिंगल सर्वर को रन कराने का कार्य करता है, ठीक है। यह सिंगल सर्वर पर रन कराने का, यह है, यह सिंगल सर्वर पर, सिंगल सर्वर पर रन करता करता है, ठीक है। ये हो गया इसका एक पॉइंट। साथ साथ आप इसमें ये भी लिख सकते हैं इसका इस्तेमाल कहाँ करा जा सकता है, है ना। इसका जो इस्तेमाल है, इसका जो इस्तेमाल है वो कहाँ किया जा सकता है, ठीक है। सबसे पहले लिख लीजिए डेटा सिक्योरिटी। क्या लिख लीजिए, क्या लिख लीजिए, डेटा सिक्योरिटी, ठीक है। यहाँ लिखिए किसमें किया जा सकता है इसका इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है डेटा सिक्योरिटी, ठीक है। और किसमें किया जा सकता है, है ना, यूजर मैनेजमेंट, या फिर हम मैनेजिंग यूजर, मैनेजिंग यूजर, ठीक है। उसके साथ साथ आप ग्रुप्स को मैनेज कर सकते हैं, एप्लीकेशंस को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। किसको मैनेज कर सकते हैं, ग्रुप्स को मैनेज कर सकते हैं, एप्लीकेशन को मैनेज कर सकते हैं, साथ साथ किसी भी नेटवर्क को मैनेज कर सकते हैं। ये सब इसके अंदर आ रहा होता है। अब इसमें होता क्या है ना, सेंटर पे होता है, एक सेंटर पे होता है आपका फाइल सर्वर। क्या होता है, फाइल सर्वर होता है, ठीक है। यहाँ लिखिएगा क्या होता है सेंटर पे, सेंटर पे होता है file server, file file server, ठीक है। और आसपास क्या होता है, आसपास होते हैं client one, client two, client three, client four, ऐसे ही नंबर ऑफ क्लाइंट्स, ठीक है, ऐसे ही number of clients, client four, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा इस बात पे कि अगर हम इसकी बात कर रहे हैं तो ये सबका सब क्या है, एक साथ कनेक्टेड है, ठीक है। सबका सब एक साथ क्या है, कनेक्टेड है। ये फाइल सर्वर से पूरी तरह से कनेक्टेड है, सारी चीजें एक साथ हो रही होंगी, ठीक है। हाँ चलिए, अगर आपका बीएससी है, नॉन मेडिकल कैसे हो जाएगा? नॉन मेडिकल, अच्छा वैसे कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है, एनएम वो वाला है आपना, नॉन मेडिकल फिजिक्स और वो होगा आपका, तो उस कंडीशन में बीएससी वाले केस में फिजिक्स आपका मैंडेटरी है ना, एक बार देख लीजिएगा उसका, ठीक है। चलिए, तो ये था किसके बारे में, ये था आपके नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। इसमें बहुत कुछ है अभी जो पढ़ने वाला है और बहुत कुछ मतलब डिटेल में स्टडी कर सकते हैं अच्छी खासी, है ना। इसके आगे वाले को देखेंगे, आगे वाला क्या कह रहा है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के अलावा इसमें उदाहरण भी लिख लीजिएगा। नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के इसी में अगले वाले में लिखा देते हैं, यहाँ लिख लीजिएगा नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण, यहाँ लिखिएगा नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण, यहाँ लिख लीजिएगा नेटवर्क, ये पूछ सकता है क्योंकि इंपॉर्टेंट हो सकता है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण, ठीक है। चलिए इसके उदाहरण पूछ रहा है, बताइएगा, है ना। नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण क्या क्या हो सकते हैं आप बताइए, अगर आप लोग जानते हैं तो, अगर आपने अभी तक मतलब कभी भी डिस्कस किया हो किसी से या कहीं पढ़ा हो तो बता सकते हैं, है ना। देखिएगा यूनिक्स हो सकता है, ठीक है, लाइनेक्स हो सकता है, ठीक है, आपका मैक ओएस हो सकता है, ठीक है, ओएस एक्स, ठीक है, उसके बाद आपका एमएस विंडो हो सकता है, एमएस विंडो में आपका एमएस विंडो सर्वर 2002 3 वाला दोनों लिख लीजिएगा। एमएस विंडो सर्वर 2002 और 2003 दोनों लिख लीजिएगा। थ्री क्या? 2003 और 8 दोनों लिख लीजिएगा। 2003 और 8 ठीक है? इस प्रकार से यहाँ पर क्या होती है इसकी कुछ कुछ ये उदाहरण हो गए। ठीक? चलिए तो ये वाली चीज़ें जितनी भी आज हमने कवर करी, ये सारी चीज़ें आपके काम की है और इन सबको आपको क्या करना है? रिवाइज करना है। ठीक है? इस सबको क्या करना है आपको? रिवाइज करना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं और कल आपकी 12 बजे होने वाली है क्लास, ठीक है? कल 12 बजे होने वाली है क्लास और 12 बजे से ही कल से ही, है ना? कल से ही जो आपकी क्लास है वो स्टार्ट हो जाएँगी। ठीक है? कल से स्पेसिफिकली आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएँगी और इसमें बहुत कुछ है वैसे तो पढ़ने को और साथ साथ ये रेलवे के लिए तो बेहतरीन सी बुकें हैं, इसका भी ध्यान दीजिएगा, है ना? और जो है एप्लीकेशन पर कैसे पहुँचना है उस बात का ध्यान दीजिएगा। जिस भी कोर्स से आप जुड़ रहे हैं, जैसे कि स्पेसिफिकली टेक्नीशियन का जो ग्रेड वन के लिए तैयारी कर रहे हैं, उनके बीस में बीस लाने की ज़िम्मेदारी पूरी हमारी है। रिविजन प्रॉपर हमारे साथ करेंगे, प्रॉपर तरीके से सब चीज़ चलेंगे तो 20 में 20 लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी तीर मारने वाली बात नहीं है, ठीक है? ध्यान रखिएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप एप्लीकेशन को सबसे पहले प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे, नाम नंबर डाल के रजिस्टर रजिस्टर कर लेंगे, ठीक है? और उसके साथ साथ एक कूपन कोड अगर आप इसमें इस्तेमाल करेंगे तो वो उससे भी आपका फ़ायदा आराम से हो जाएगा, ठीक है? कूपन कोड क्या है? जैसे कि आप आर एन टेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट का स्ट्रेट ऑफ़ मिल जाएगा। पेड कोर्स में जब आप जाएँगे तो उसके बाद ये रहा आपका टेक्नीशियन का ग्रेड, है ना? ग्रेड वन वाला आपको ऊपर ही मिल जाएगा, ऊपर फ़र्स्ट या सेकंड नंबर पे आपको ग्रेड वन मिल जाएगा, ठीक है? उसके बाद आप उस पर जाकर के उसको ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद एक नंबर आएगा जिस पर व्हाट्सएप पर आपको इस प्रकार से, इस प्रकार से एक लिंक आएगा, जिसके थ्रू आप जाएँगे तो यहाँ पर आपको कूपन कोड मिलेगा, तो यहाँ पर अपना कूपन का कोड अप्लाई करना है, ठीक है? और बेहतरीन तरीके से यहाँ जाकर के आप जुड़ सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल पे भी आ सकते हैं, जैसे कि क्वेश्चंस अगर आप कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ, है ना, एक चीज मैं आपको बता दूँ, आपके लिए सहायक एक चीज, जैसे कि एक टेलीग्राम चैनल है रिया मैम एमडी क्लास, ठीक है, रिया मैम एमडी क्लास, तो वहाँ पे अगर आप पहुँचेंगे, आपको वहाँ पे एक चीज तो ये होती है, शाम को सात बजे रोज, हर रोज वहाँ शाम को सात बजे हो रही है क्विज। अभी रिसेंट में ही बनाया है वो चैनल, ध्यान रखिएगा, अभी रिसेंट में ही है, और साथ साथ उस पर शाम को सात बजे कंप्यूटर के कंप्यूटर के स्पेसिफिक क्वेश्चंस मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ जाकर के जुड़ जाइएगा इस चैनल पर, टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, और बेहतरीन तरीके से शाम को सात बजे क्विज होगी। और इस चीज का ध्यान रखिएगा, जितनी भी चीजें आज हमने कवर करी हैं वो सारी की सारी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी होने वाली है। और जो मुझसे पूछ रहे थे, है ना, जो मुझसे पूछ रहे थे सिलेबस का, उनको मैं एक बार फटाफट से बता दूँ कि सिलेबस की चीजें इनमें से क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, एक बार जल्दी से वो चीज बता दूँ, क्योंकि एक मैंने कहा था कि मैं आखिरी में बताऊँगी, ठीक है। तो देखिएगा जरा एक बार फटाफट से मैं बता दूँ जल्दी से, जैसे कि कंप्यूटर का जो सिलेबस है, है ना, इसका जो सिलेबस है कंप्यूटर का, उसमें आपकी चीजें जो जो आ रही हैं वो मैं आपको बता दूँ एक बार, ठीक है। यहाँ हम लिख देते हैं कंप्यूटर सिलेबस, हाँ जी, यहाँ लिख लेंगे कंप्यूटर कंप्यूटर सिलेबस, ठीक है। देखिएगा इसमें कवर कर लेते हैं। इसमें क्या है, इस सिलेबस में आपका आपसे क्या क्या पूछा गया है, इसमें आपसे हार्डवेयर, जैसे कि मान लीजिए हार्डवेयर है आपका, ठीक है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पढ़ना पड़ेगा with no doubt, hardware software पढ़ना पड़ेगा। और इसके अंदर जो मेन टॉपिक्स हैं, है ना, इसके अंदर जो मेन टॉपिक्स हैं वो कौन से हैं, वो है आपके इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। कौन से हैं, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस के मेन टॉपिक्स हैं, ठीक है। उसके बाद इस चीज का भी ध्यान दीजिएगा कि जब हम सॉफ्टवेयर पढ़ रहे हैं तो इसमें मेन आपका क्या आ रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या आ रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या आ रहा है मेन आपका, क्या आ रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। उसके बाद इस पे ध्यान दीजिएगा जहां आपके नेटवर्क भी पूछेगा, क्या पूछेगा, इसमें आपका नेटवर्क भी पूछ रहा होगा, है ना। नेटवर्क के साथ साथ इस पे भी ध्यान दीजिएगा कि जब हम ईमेल की बात करते हैं ना, है ना, किसकी बात करते हैं, जब हम ईमेल की बात करते हैं तो ईमेल वाला पोर्शन भी यहाँ पर आपका आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ लिख लीजिएगा ईमेल वाला पोर्शन भी आपका यहाँ पर आ रहा होगा, ठीक है। ईमेल भी आ जाएगा, नेटवर्क भी आ जाएगा, इनपुट आउटपुट आ जाएगा, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाएगा, साथ साथ आपका ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। एक ऐसी मैं शॉर्ट्स बना दूंगी आपके लिए जिसमें आपका सारा सिलेबस एक ही उसमें कवर हो जाए पूरा प्रॉपर, ठीक है, एक मिनट के अंदर जितने भी चीजों को आप देख सकते हैं, ठीक है। और डेटा रिप्रेजेंटेशन भी आएगा, क्या आएगा, डेटा रिप्रेजेंटेशन भी आएगा, इसको भी ध्यान में रखिएगा, है ना। और भी इसमें बहुत सी चीजें हैं जो आपको कवर करनी पड़ेंगी, ठीक है। जैसे कि मैंने स्टोरेज डिवाइसेस बोला, वेबसाइट, ब्राउजर के सब दिमाग में रखिएगा, वेबसाइट्स हो गई, ठीक है, आपका ब्राउजर हो गया, ठीक है, क्या हो गया, और स्टोरेज डिवाइसेस हो गया, स्टोरेज डिवाइसेस, ठीक है। चलिए, जैसे कि आपका एमएस ऑफिस पूछा है, ठीक है, और एमएस ऑफिस मतलब हो गया सब पढ़ना, एमएस ऑफिस मतलब उसमें पब्लिशर भी हो गया। एमएस ऑफिस जान रहे, केवल इसमें तीन चीजें नहीं आती एमएस ऑफिस में। एमएस ऑफिस में आपका MS Word, PowerPoint, Excel, ये तीन सुने सबने। पब्लिशर भी आएगा, एमएस एक्सेस आएगा, एमएस पब्लिशर आएगा, आउटलुक पूछ सकता है, आउटलुक के बारे में पूछ सकता है, बहुत सी चीजें हैं जो इसमें आ रही होंगी, ठीक है। बोलिए, समझ में आया? सेशन कैसा लगा भैया? आप मुझसे पहली बार मिले, कितने लोग आज पहली बार मिले? मुझे लगता है ऑलमोस्ट लोग पहली बार मिले होंगे। वीपीओ वाले स्टूडेंट्स यहाँ नहीं आए होंगे। वीपीओ वाली क्लास तो हमने बढ़िया से कर ही ली है, है ना, और उसमें सिलेबस भी हमारा ऑलमोस्ट कवर है। दोपहर दो बजे वहां पे भी क्लास होती है यूपी संगम पे। लेकिन आप ये बताइए मुझे क्लास कैसी लगी भैया, एक बार फटाफट से, है ना, एक बार फटाफट से बताएंगे क्लास कैसी लगी, जितनी भी चीजें हमने आज करी आपको कैसी लगी, है ना। एक बार स्पीड के साथ बता रहे होंगे कि जितनी भी चीजें आज हमने करी आपको कैसी लगी, है ना, और अगर अच्छी लगी तो जरूर से बताएं, ठीक है। हाँ चलिए, बहुत अच्छा लगा ये जान के कि सेशन अच्छा लगा, ठीक है। मिलेंगे अब आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें भैया, मस्त रहें, जबरदस्त रहें, पढ़ाई लिखाई में व्यस्त रहें, और साथ साथ कल दोपहर दो बजे क्लास आपकी हो जाएगी शुरू, कल से एकदम बिल्कुल कहते हैं ना सीट बेल्ट बांध लीजिए, तैयारी होने वाली है दमदार, और आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी जोरदार, तभी रिजल्ट धमाकेदार आने वाला है, ठीक है। हाँ ठीक है, सिलेबस कब तक हो जाएगा? सिलेबस बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, सो एक से डेढ़ महीने का समय सिलेबस खत्म, ठीक है। एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर ही पूरा सेशन जो है आपका पूरा का पूरा सेशन कंप्लीट हो जाएगा बढ़िया तरीके से, है ना। कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली आपको। और मैं आपको ये कहते हैं ना अपनी तरफ से पूरी सुविधा प्रदान करूंगी कैसे कि कभी भी आपको कोई दिक्कत परेशानी लगती है तो आप इस चीज का ध्यान जरूर से देंगे कि कभी भी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो वो वहां टेलीग्राम पर जाकर के डाल सकते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली आपका कोई भी जो इशू होगा वो कवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। अच्छा लगा ये जान के कि आपको अच्छा लगा, मेरी मेरी तरफ से भी मेरा अच्छा एक्सपीरियंस रहा सभी लोगों के साथ। मिलेंगे आपसे कल दोपहर 12 बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, मस्त रहें, जबरदस्त रहें, पढ़ाई लिखाई में व्यस्त रहें, रिविजन करते रहें। Till the time take care of yourself and जय हिंद एवरीबॉडी।